Welcome friends, edushala में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग समसामयिकी क्रॉनिकल देखेंगे और ये देखिए सारे एग्जामों के लिए बेहद ही अच्छी पत्रिका है। पीसीएस से लेके आरओ, चाहे किसी भी राज्य का एसआई हो या फिर एसएससी का हो या किसी भी तरीके का कोई भी एग्ज़ाम हो, ये आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण पत्रिका है। क्यों है ऐसा? क्योंकि जैसे जैसे अब एग्ज़ाम का ट्रेंड चेंज हो रहा है, वन लाइनर ना पूछ के करेंट में अब थोड़ा लेंदी क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो उसके लिए ये क्रॉनिकल आपको बेहद अच्छा साबित होगा। आप लोग इसको देखिएगा वीडियो तो आपको समझ में आ जाएगा। तो देखते हैं, चलिए हम लोग इसको देखते हैं कि कैसे हम लोग यहाँ कवर करने वाले हैं। तो इसमें देखिए जो करेंट देता है वो कैसे दिया हुआ है, ये देख लीजिए। इसमें जो करेंट है राज्य से संबंधित करंट अफेयर है, फिर राष्ट्रीय है, फिर आर्थिकी है, उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय है, साइंस टेक है, फिर पर्यावरण है, ऐसे करके यहाँ पे दिया हुआ है। तो आज के वीडियो में हम लोग इसको पूरा कवर करेंगे, ठीक है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो ये इसी क्रम में हम लोग देखेंगे, पहले राज्य आधारित करंट अफेयर है, फिर राष्ट्रीय, तो इसी क्रम में हम लोग देखते जाएंगे। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नए नए वीडियो मिलता रहे। चलिए, तो पहला टॉपिक है राज्य समाचार से संबंधित, और इसमें जितने भी राज्य से इम्पोर्टेंट तथ्य हैं इसमें दिए हुए हैं। तो चलिए इसको हम लोग देखेंगे। उत्तर प्रदेश करंट अफेयर सबसे पहले दिया है उत्तर प्रदेश का। पहला इसमें टॉपिक, ग्रेटर नोएडा में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार प्रदर्शनी आयोजित की गई है। तो राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने 21 सितंबर 2023 को ग्रेटर नोएडा में उत्तर प्रदेश की पहली, ये उत्तर प्रदेश की पहली अंतर्राष्ट्रीय व्यापार प्रदर्शनी का उद्घाटन किया। और यह जो प्रदर्शनी है 21 सितंबर से 25 सितंबर तक आयोजित की गई, ठीक है। और ये पाँच दिवसीय था। पाँच दिवसीय इस व्यापार मेले में 2000 से अधिक उत्पादों और 300 ब्रांड ने भाग लिया। इस अंतर्राष्ट्रीय व्यापार प्रदर्शनी से राज्य के निर्माताओं और उद्यमियों के लिए राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में अपनी पहुंच स्थापित करने में मदद मिलेगी। छियासठ देशों के 400 से अधिक खरीदारों ने इस व्यापार प्रदर्शनी में भाग लिया। एक जनपद एक उत्पाद योजना के साथ चौवन जीआई उत्पाद भी इस आयोजन में प्रदर्शित किया गया था। चलिए अब नेक्स्ट है, बुंदेलखंड औद्योगिक विकास प्राधिकरण की स्थापना को मंजूरी दी गई है। तो 12 सितंबर 2023 को उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा बुंदेलखंड औद्योगिक विकास प्राधिकरण का गठन को मंजूरी दे दिया गया है और ये जो है उत्तर प्रदेश को एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने में यह पहल बहुत महत्वपूर्ण मानी जा रही है। इसके माध्यम से क्या होगा, इस क्षेत्र में औद्योगिक टाउनशिप को स्थापित किया जाएगा। इस औद्योगिक टाउनशिप को न्यू ओखला औद्योगिक विकास प्राधिकरण नोएडा की तर्ज पर विकसित किए जाने की योजना है। और प्रस्तावित औद्योगिक टाउनशिप परियोजना के पहले चरण में झांसी जिले के 33 राजस्व गांवों को शामिल किया जाएगा। पहले चरण में इन गांवों के पैंतीस हजार एकड़ भूमि को शामिल कर इस टाउनशिप को विकसित किया जाएगा। नेक्स्ट है क्षेत्रीय भाषाओं में डिक्शनरी। तो हाल ही में उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा विभाग के द्वारा प्रदान की गई जानकारी के अनुसार उत्तर प्रदेश राज्य शिक्षा संस्थान के द्वारा भोजपुरी, अवधी, ब्रज और बुंदेलखंडी जैसे राज्य की क्षेत्रीय भाषाओं में शब्दकोश तैयार किया जा रहा है। कौन कौन सा है? भोजपुरी है, अवधी है, ब्रज और बुंदेलखंडी, जो राज्य की क्षेत्रीय बोलियां या भाषा है, इसी में शब्दकोश तैयार किया जा रहा है। ये जो शब्दकोश है चार खंडों में प्रकाशित किया जा रहा है, जिसमें छिहत्तर हजार शब्दों को शामिल अभी किया गया है। यह राज्य में क्षेत्रीय बोलियां भाषाओं में तैयार की जाने वाली अपनी तरह की प्रथम पहल है। इस पहल का उद्देश्य क्या है? भाषाई बाधाओं को दूर करते हुए राज्य की क्षेत्रीय बोलियों को संरक्षित करना और उसे बढ़ावा देना है। यह पहल जो है नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार ही है, अनुरूप है। इसके माध्यम से शिक्षक छात्रों को उनकी स्थानीय बोलियों में विषयों को बेहतर तरीके से समझाने में सक्षम होंगे। ठीक है, नेक्स्ट करेंट है इसका, कवि अरुण कमल को निराला स्मृति सम्मान दिया गया है। तो 2023 का जो निराला स्मृति सम्मान है ये कवि अरुण कमल को दिए जाने की घोषणा की गई है। तो यह जो सम्मान है कवि अरुण कमल को, ये छायावादी महाकवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की पुण्यतिथि पर 15 अक्टूबर को प्रदान किया जाएगा। यह सम्मान जो है महाकवि निराला की चेतना, विचारधारा और उनकी रचनात्मक परंपरा से जुड़ने वाले रचनाकार को दिया जाता है। 1980 में कवि अरुण की जो पहली पुस्तक अपनी केवल धार तथा उन्नीस सौ नवासी में उनकी दूसरी पुस्तक जो है सबूत प्रकाशित हुई थी। तो अपनी केवल धार और सबूत इनकी पुस्तक है, ठीक है। और इनकी तीसरी, तीसरा संग्रह नए इलाके में प्रकाशित हुआ था, जिन्हें के लिए उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। अरुण कमल जो है आधुनिक हिंदी साहित्य में समकालीन दौर के कवि हैं।
नेक्स्ट है, तत्वा प्लास्टिक पाइप फैक्ट्री का उद्घाटन किया गया है। तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 18 सितंबर 2023 को गोरखपुर औद्योगिक विकास प्राधिकरण गीडा में 110 करोड़ रुपए के निवेश से स्थापित तत्वा प्लास्टिक पाइप फैक्ट्री का उद्घाटन किया है। सरकार के द्वारा गोरखपुर औद्योगिक विकास प्राधिकरण से लेकर धूरियापुर, धूरियापुर तक औद्योगिक गलियारा विकसित किया जा रहा है। तो गोरखपुर से धूरियापुर तक, धूरियापुर में 5000 एकड़ में औद्योगिक विकास किया जा रहा है। इन फैक्ट्रियों में 1000 करोड़ का निवेश किया जाएगा, जिससे 5000 से अधिक वस्तुओं को रोजगार मिलेगा। अब नेक्स्ट है, राज्य में सेज की तर्ज पर बनेंगे स्पेशल शैक्षिक जोन। तो उत्तर प्रदेश में विशेष आर्थिक क्षेत्र की तर्ज पर विशेष शैक्षिक परिक्षेत्र बनाए जाएंगे। ये परिक्षेत्र जो है युवा आबादी, प्रति व्यक्ति आय, इंफ्रास्ट्रक्चर और साक्षरता दर के आधार पर बनाया जाएगा। तो पहले चरण में नोएडा, लखनऊ में विशेष शिक्षा परिक्षेत्र बनाने की योजना है और यह जो शैक्षिक परिक्षेत्र है ये बहुआयामी शिक्षा, शोध व कौशल विकास पर कार्य काम करेगा। अमेरिकन सलाहकार कंपनी डेलाइट की विभिन्न सेक्टरों में दी गई रिपोर्ट को विभागों के सहयोग से लागू करने पर उत्तर प्रदेश सरकार ने मंजूरी दे दी है। डेलाइट के अनुसार शैक्षिक जगत को उद्योग से सीधा जोड़कर राज्य के लाखों स्नातकों को रोजगार प्रदान किया जा सकता है। डेलाइट की रिपोर्ट के अनुसार बताया गया है कि दस हज़ार आठ सौ इक्यावन छात्रों को निजी कंपनियों में रोजगार मिला है। ठीक है, अब नेक्स्ट देखेंगे, राज्य के स्कूलों में सप्ताह में मात्र उनतीस घंटे पढ़ाई होगी। तो अब मात्र सप्ताह में उनतीस घंटे पढ़ाई होगी। तो राज्य सरकार ने तेरह सितंबर 2023 को नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को अक्षरशः लागू करने के उद्देश्य से शिक्षा विभाग को नई नीति, नई शिक्षा नीति के नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क के तहत ही स्कूलों में पढ़ाई के लिए नई नियमावली तैयार करने के निर्देश दिए हैं। नई शिक्षा नीति के तहत स्कूलों में सप्ताह में कुल उनतीस घंटे कक्षाएं लगाने की स्तुति की गई है। सोमवार से शुक्रवार तक पाँच से साढ़े पाँच घंटे और महीने के दो सोम शनिवार को दो से ढाई घंटे ही क्लास अब लगेंगे। दो शनिवार को अवकाश रहेगा। इसी प्रकार आम विषयों की कक्षाओं की अधिकतम समय सीमा पैंतालीस से घटकर पैंतीस मिनट की जाएगी, जबकि प्रमुख विषयों की जो कक्षा है वो चार पचास मिनट चलेगी, पचास मिनट तक। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति में बच्चों को पढ़ाई के बोझ से राहत देने के उद्देश्य से साल में अलग अलग तिथियों में कुल दस दिनों तक बिना बस्ते के आने की छुट्टी रह, छूट रहेगी। बिना बस्ते वाले दिनों में बच्चों को मौखिक और प्रयोगों के जरिए पढ़ाया जाएगा। तो ये सारे व्यवस्था किए गए हैं।
नेक्स्ट है लखनऊ, आगरा, वाराणसी में बनेंगे यूनिटी मॉल। तो केंद्र सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश को कुल तीन यूनिटी मॉल देने की घोषणा के बाद इस पर काम शुरू हो गया है। तो भारत सरकार के केंद्रीय बजट 2023-24 में देश के समस्त राज्यों में यूनिटी मॉल की स्थापना के लिए प्रावधान किया गया है। यूनिटी मॉल में राज्यों द्वारा अपने O D B O D O P जो उत्पाद हैं, ठीक है, ओ डी ओ पी उत्पाद, जी I tag उत्पाद, हस्तशिल्प उत्पाद और अन्य राज्यों के ओ डी ओ पी उत्पादों की प्रदर्शनी तथा बिक्री की व्यवस्था इसमें की जाएगी। इसका उद्देश्य क्या है? यूनिटी मॉल का उद्देश्य है राष्ट्रीय एकीकरण, मेक इन इंडिया, ODOP प्रयासों को बढ़ावा देना और स्थानीय हस्तशिल्प उत्पाद एवं स्थानीय रोजगार को सृजन करना है। मॉल में आने वाले लोगों को खाने पीने की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए फूड कोर्ट भी खोले जाएंगे। नेक्स्ट है हर घर पेयजल पहुंचाने में उत्तर प्रदेश सबसे आगे। तो जल जीवन मिशन के अंतर्गत हर घर पेयजल पहुंचाने में उत्तर प्रदेश के द्वारा की गई प्रगति बाकी प्रदेशों के मुकाबले काफ़ी तेज है। तो उत्तर प्रदेश ने जनवरी 2023 से इकसठ पॉइंट जीरो पाँच लाख कार्यात्मक घरेलू नल कनेक्शन स्थापित करके वर्तमान वित्त वर्ष में प्रगति चार्ट में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। ठीक है, तो कितने लाख? इकसठ पॉइंट जीरो पाँच लाख घरेलू नल कनेक्शन स्थापित किया है इस वित्त वर्ष में। जल जीवन मिशन में देश के शीर्ष पचास जिलों में उत्तर प्रदेश के सभी जिले शामिल किए गए हैं, जबकि देश के शीर्ष दस जिलों में उत्तर प्रदेश के सात जिले शामिल हैं। ठीक है, तो देश में शीर्ष दस जिले देख लीजिए। बुलंदशहर पहले स्थान पे उत्तर प्रदेश का, साउथ सलमारा मनकचर ये असम का है पहले दूसरे स्थान पे, बरेली है, फिर फिर मुजफ्फरपुर, बदायूं, ये सारे यूपी के ही हैं, और फिर मुंगेली है, तिरुपु तिरुपतूर है, चंदौली है और कन्नौज है, लखनऊ है, नीचे ये तीनों भी यूपी के हैं। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। अब छियासठ लाख से अधिक संपत्ति स्वामित्व कार्ड तैयार किया गया। तो उत्तर प्रदेश में पीएम स्वामित्व योजना के अंतर्गत अब तक छियासठ लाख से ज़्यादा घरौनियों घरौनियाँ तैयार हो चुकी है। प्रदेश के नब्बे हज़ार से अधिक गांवों के लिए घरौनियाँ तैयार कराई जा रही है, जिसमें सैंतालीस हज़ार से अधिक गांवों की घरौनियों का कार्य जो पूरा कर लिया गया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दिसंबर 2023 तक प्रतिवर्ष घरौनी बनाने के कार्य को शत प्रतिशत पूरा करने का लक्ष्य तैयार किया है। प्रति माह दो लाख घरौनी बनाने के लक्ष्य के सापेक्ष बीते 45 दिनों में चार लाख इकतीस हजार सात सौ चौरानवे से अधिक घरौनियाँ बनाई गई है, जो एक सौ चौवालीस परसेंट तेज गति से अपने लक्ष्य की ओर बढ़ रही है।
ठीक है, स्वामित्व योजना में सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाले जिलों में देखेंगे तो ये ललितपुर सबसे सर्वश्रेष्ठ रहा। इसके बाद कासगंज, मुरादाबाद, जालौन और संभल ये सभी हैं। इन सभी जिलों में लक्ष्य के सापेक्ष निन्यानवे परसेंट से अधिक कार्य संपन्न हो गया है। 24 अप्रैल 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम स्वामित्व योजना का शुभारंभ किया था। कब? 24 अप्रैल 2020 को। ठीक है, अब आगे देखेंगे उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में अब लागू होगा ई ऑफिस। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य भर में सभी सरकारी कामकाज को पूरी तरह ई ऑफिस के माध्यम से अब करेगी। इसके लिए सभी जिलों में ई ऑफिस पहल का लागू किया जाएगा। तो शासन स्तर पर यह व्यवस्था जो है लागू होने के बाद अब जिलों और मंडलों में स्थित सरकारी दफ्तरों में भी यह व्यवस्था लागू होगी। हाल ही में कन्नौज जो है जिले में पूरी तरह ई ऑफिस लागू हो चुका है। इसी के अनुसार वहां कार्यालयों में फाइलों का संचालन हो रहा है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 2018 में पूरे प्रदेश के सभी विभागों, जिलों, मंडलों में ई ऑफिस व्यवस्था लागू करने के आदेश दिए थे। ई ऑफिस क्या है? एक सरलीकृत, उत्तरदायी, प्रभावी और पारदर्शी कार्य प्रणाली प्राप्त करने का एक माध्यम है। चलिए अब आगे देखेंगे एफडीआई में उत्तर प्रदेश जो है 22 राज्यों से आगे है। तो एफडीआई, एफडीआई के प्रवाह के आधार पर देखा जाए तो राज्यों की जो हालिया रैंकिंग है उसमें उत्तर प्रदेश अक्टूबर 2019 और जून 2023 के बीच ग्यारहवां स्थान प्राप्त किया है। उत्तर प्रदेश से ऊपर कौन है? महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात, दिल्ली, तमिलनाडु, हरियाणा, तेलंगाना, झारखंड, ये सभी हैं। विशेष रूप से इसने पंजाब, आंध्र प्रदेश, केरल, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, बिहार, इन सभी को पीछे छोड़ा है। ठीक है, 22 अन्य राज्यों को इसने पीछे छोड़ा है। ठीक है, 2001 से 17 के बीच 17 वर्षों में जितना विदेशी निवेश उत्तर प्रदेश में आया है उसका करीब 4 गुना विगत 5 वर्षों में 2019 से 23 के बीच आया है। ठीक है, निवेश क्या है? किसी भी राज्य की प्रगति और सामाजिक व राजनीतिक माहौल का सूचक माना जाता है निवेश को। अब नेक्स्ट है अटल आवासीय विद्यालयों का गुरु वार्ता संगम कार्यक्रम। तो ये मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 1 सितंबर 2023 को अटल आवासीय विद्यालयों के गुरु वार्ता संगम कार्यक्रम में अटल आवासीय विद्यालय की परियाचिका का विमोचन तथा वेबसाइट को लॉन्च किया है। पहले चरण में 18 अटल आवासीय विद्यालयों का शुभ आरंभ इस सन में किया जा रहा है और अगले चरण में बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा बचे हुए संतावन जनपदों में इसी तर्ज पर एक एक विद्यालय स्थापित किया जाएगा। अटल आवासीय विद्यालय जो है सीबीएसई बोर्ड के पैटर्न पर संचालित होगा और इसमें लॉजिंग, फूडिंग सहित व्यवस्थाएं होंगी। कक्षा छः से लेकर बारहवीं तक की संपूर्ण शिक्षा का दायित्व राज्य सरकार, उत्तर प्रदेश भवन एवं अन्य सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड उठाएगा। ये संस्थान न केवल वंचित बच्चों को शिक्षा प्रदान करेगा बल्कि भारतीय मूल्यों और गुरुकुल परंपराओं को भी बढ़ावा देगा। अब नेक्स्ट है झांसी में मेजर ध्यानचंद म्यूजियम का लोकार्पण किया गया है झांसी में। तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 29 अगस्त 2023 को खेल दिवस के अवसर पर मेजर ध्यानचंद म्यूजियम का झांसी में किया लोकार्पण किया है। मेजर ध्यानचंद म्यूजियम जो है रानी लक्ष्मीबाई पार्क में बनाया गया है और हॉकी को समर्पित यह देश का पहला म्यूजियम है। 19 करोड़ की लागत पे यह बना है, ठीक है, और 20 से अधिक जोन में इसे बांटा गया है संग्रहालय को। इसमें मेजर ध्यानचंद के जीवन से जुड़ी स्मृतियाँ, घटनाएं, भारतीय हॉकी की विभिन्न जानकारियाँ इसमें डिजिटल माध्यम से दी जाएगी। नेक्स्ट है नंदिनी कृषक समृद्धि योजना। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में मवेशियों की नस्ल बढ़ाने और दुग्ध उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए नंद बाबा मिशन के तहत नंदिनी कृषक समृद्धि योजना शुरू किया है। इस योजना का उद्देश्य है दूध उत्पादन और डेयरी किसानों की आय बढ़ाने के लिए गाय की नस्लों, विशेष रूप से साहिवाल, गिर, थारपारकर और गंगातीरी में सुधार करना है। सरकार जो है 25 दुधारू गायों की एक इकाई स्थापित करने के लिए बासठ पॉइंट पाँच लाख की रुपए की अनुमानित लागत पर 50 परसेंट सब्सिडी प्रदान करेगी, जिसमें प्रति लाभार्थी अधिकतम इकतीस पॉइंट दो पाँच लाख रुपए की सब्सिडी होगी। यह योजना जो है शुरुआत में राज्य के 10 संभागीय मुख्यालय में लागू किया जाएगा और फिर यह योजना जो है तीन चरणों में लाभ प्रदान करती है। चरण एक में क्या है कि इकाई निर्माण लागत पर 25 परसेंट सब्सिडी देगी। चरण दो में दुधारू गायों की खरीद, बीमा और परिवहन के लिए 12.5 परसेंट सब्सिडी प्रदान करेगी और परियोजना लागत पर तीसरे चरण में परियोजना लागत पर शेष जो है 12.5 परसेंट सब्सिडी प्रदान करता है। ठीक है, तो ये था नंदिनी कृषक समृद्धि योजना। अब नेक्स्ट देखेंगे, देखिए और सम अन्य महत्वपूर्ण देख लेते हैं समसामयिक घटनाक्रम। इसमें बागपत के अखिल श्योरान ने चीन में चल रहे एशियन गेम्स में स्वर्ण पदक जीता है और अखिल ने यह जो मेडल है 50 मीटर थ्री पोजीशन राइफल पुरुष टीम इवेंट में प्राप्त किया है। उत्तर प्रदेश के सभी नाइन्टी नौ पंचानवे हज़ार सात सौ सड़सठ गाँवों ने ओडीएफ प्लस का दर्जा प्राप्त कर लिया है। ओडीएफ प्लस क्या है? गांव वह होता है जिसने ठोस या तरल अपशिष्ट प्रबंधन प्रणालियों को लागू करने के साथ साथ अपनी खुले में शौच मुक्त स्थिति को बनाए रखा है। ये ओडीएफ प्लस गांव होता है। हृदय दिवस के अवसर पर 29 सितंबर 2023 को मऊ में लोगों को जागरूक करने के लिए रन फॉर हार्ट का आयोजन किया गया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश के संतावन जिलों में मुख्यमंत्री मॉडल कंपोजिट विद्यालय, ठीक है, विद्यालय है, विद्यालयों की स्थापना का निर्णय लिया है। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने 29 सितंबर 2023 को कानपुर के छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय में आंगनबाड़ी प्रशिक्षण कार्यक्रम का शुभारंभ किया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 17 सितंबर 2023 को गोरखपुर में तीन करोड़ रुपए की छिहत्तर विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया और इन परियोजनाओं में घंटाघर में बनने वाले बंधु सिंह कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स व मल्टी लेवल पार्किंग और 20 करोड़ तिरालीस लाख रुपए से बनने वाले गौरव संग्रहालय का शिलान्यास भी शामिल है। नेक्स्ट है बीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेला 22 सितंबर से 2 अक्टूबर 2023 तक लखनऊ में आयोजित किया जा रहा है। वर्ष 2023 के राष्ट्रीय पुस्तक मेले की थीम क्या है? ज्ञान कुंभ है। उत्तर प्रदेश के मेरठ में सीवेज उपचार संयंत्र और अन्य अवसंरचना के विकास के लिए एनएमसीजी उत्तर प्रदेश जल निगम और मेरठ एसटीपी प्रा प्राइवेट लिमिटेड के बीच समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। आगरा के फतेहपुर सीकरी ब्लॉक में नियुक्त वर्षा चाहर को उत्तर प्रदेश राज्य शिक्षक पुरस्कार 2022 प्रदान किया गया है। वाहन निर्माता कंपनी अशोक लीलैंड उत्तर प्रदेश में इलेक्ट्रिक बस निर्माण की इकाई लगाएगी। 15 सितंबर 2023 को अशोक लीलैंड और उत्तर प्रदेश सरकार के बीच समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुआ है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने 16 सितंबर 2023 को आगरा में अंगदान पंजीकरण महाशिविर का शुभारंभ किया है। केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता राज्य मंत्री ए नारायण स्वामी ने 15 सितंबर 2023 को वाराणसी में दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग द्वारा लगाए गए दिव्य कला का उद्घाटन किया है, मेले का उद्घाटन, ठीक है।
ये आपका दिव्य कला मेला है, उद्घाटन किया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 17 सितंबर 2023 को गोरखपुर में तीन करोड़ रुपए की छिहत्तर विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया है। ठीक है, तो ये सारे उत्तर प्रदेश से संबंधित है। अब देखते हैं आगे उत्तराखंड के। तो आठवां देहरादून इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का आयोजन 22 से 24 सितंबर 2023 को किया गया है। और ये फिल्म फेस्टिवल के साथ साथ उत्तराखंड जो है टैलेंट हंट एवं आंगन बाजार एग्जीबिशन का आयोजन भी किया गया। पिछले आठ वर्षों से देहरादून इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का आयोजन करता आ रहा है और इसमें अनेक नए नए डायरेक्टर एवं प्रोड्यूसर को एक प्लेटफॉर्म देने की कोशिश की गई है। उत्तराखंड टैलेंट हंट के माध्यम से युवाओं को अन्य क्षेत्रों में भी अपनी प्रतिभा दिखाने का मौका देने का प्रयास किया जा रहा है। नेक्स्ट है स्वदेश दर्शन 2.0 योजना में उत्तराखंड के दो जिले चंपावत और पिथौरागढ़ शामिल हुए हैं। तो भारत के पर्यटन मंत्रालय ने स्वदेश दर्शन 2.0 जो योजना है इसमें उत्तराखंड के दो दो सीमांत जिले चंपावत और पिथौरागढ़ को शामिल किया है। इस पहल का उद्देश्य है पर्यटन गतिविधियों को बढ़ावा देना और इन क्षेत्रों को पर्यटन की दृष्टि से विकसित करना तथा आगंतुकों को बुनियादी सुविधाएं प्रदान करना है। स्वदेश दर्शन 2.2 जो है इससे जुड़ने के बाद उत्तराखंड के ये दूरस्थ जिले पर्यटन के जरिए विकास की मुख्य धारा में जुड़ जाएंगे। स्वदेश दर्शन योजना जो है ये क्या है? तो ये केंद्र सरकार की एक पहल है जिसके तहत भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय द्वारा थीम आधारित पर्यटन सर्किट का एकीकृत विकास किया जाता है। स्वदेश दर्शन योजना का जो उद्देश्य है ये भारत के पर्यटन क्षेत्र की क्षमता को विकसित करना, व्यापक बनाना और अधिकतम करना है। अब नेक्स्ट है राज्य की पहली सेवा क्षेत्र नीति को मंजूरी मिली है। तो उत्तराखंड सरकार ने सेवा क्षेत्र के लिए नई नीति को मंजूरी दी। इसके माध्यम से 20 लाख रोजगार सृजित करना और 10 लाख श्रमिकों के कौशल विकास को सुविधाजनक बनाने का लक्ष्य रखा है। इस नीति में स्वास्थ्य, शिक्षा, आतिथ्य कल्याण, आईटी, डेटा सेंटर, खेल और फिल्म उद्योग को शामिल किया गया है। नेक्स्ट है सस्ती बिजली उत्पादन के लिए प्रदेश में बनी पंप और स्टोरेज पॉलिसी। तो उत्तराखंड में सस्ती बिजली मुहैया कराने के लिए राज्य सरकार जो है पंप स्टोरेज पॉलिसी लेकर आई है। इस पर कैबिनेट ने अपनी मंजूरी दे दी है। पंप स्टोरेज पॉलिसी से राज्य की नदियों पर परियोजनाएं लगाने वाले को जहां राज्य सरकार को 12.5% रॉयल्टी नहीं देनी होगी, वहीं उन्हें स्थानीय क्षेत्र विकास शुल्क, पारेषण शुल्क से भी छूट मिलेगी।
इनमें क्या है, नदियों पर पहले से चल रही परियोजनाओं में कंपनियों को प्राथमिकता दी जाएगी और ये परियोजनाएं 45 साल के लिए होगी, जिसके बाद सर, राज्य सरकार के हवाले हो जाएगा। विदेशों से आने वाली लिक्विफाइड गैस की तर्ज पर अब राज्य के उधम सिंह नगर जिले के काशीपुरा में स्थित दो गैस आधारित बिजली प्लांट के लिए आने वाली सीएनजी पर भी वैट शून्य होगा। तो ये सारे जो थे इसके बारे में थे सस्ती बिजली उत्पादन के लिए। अब आगे देखेंगे, व्यावसायिक शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए शुरू होगा हब एंड स्पोक मॉडल। तो प्रदेश में व्यावसायिक शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए सैंतालीस स्कूलों में हब एंड स्पोक मॉडल शुरू किया जाएगा। इससे इन स्कूलों के छात्र छात्राओं की व्यावसायिक विषयों की पढ़ाई की राह आसान होगी। केंद्र सरकार की ओर से ये इस योजना को मंजूरी दी गई है और इसी महीने से ये राज्य में शुरू किया जाएगा मॉडल। योजना के तहत जिन स्कूलों में प्रयोगशाला नहीं है उन स्कूलों के छात्र छात्राओं को सरकार जो है प्रयोगशाला तक जाने के लिए प्रतिवर्ष परिवहन के तीन हज़ार रुपये देंगे। इन सभी स्कूलों में टूरिज्म, एग्रीकल्चर, प्लम्बर आदि विभिन्न आठ व्यवसायिक कोर्स चलाए जा रहे हैं। तो ये उत्तराखंड से संबंधित था। अब हम लोग बिहार से संबंधित देखेंगे। पटना नगर निगम ने कैश फॉर वेस्ट योजना की शुरुआत की है। तो वेस्ट टू वेल्थ के विषय पर कार्य करते हुए पटना नगर निगम ने हाल ही में स्थापित मटेरियल रिकवरी फैसिलिटी में आम लोगों के लिए कैश फॉर वेस्ट योजना की शुरुआत की है। इसके तहत लोगों को उनके सूखे कचरे के लिए प्रत्येक वस्तु के लिए निर्धारित मूल्य सूची के तहत भुगतान किया जाएगा। अत्याधुनिक सुविधा में प्रतिदिन दो टन सूखा कचरा और डेढ़ टन जो है गीला कचरा संसाधित करने की क्षमता है। नेक्स्ट है, पटना में जीएसटी ट्रिब्यूनल बेंच खुलेगा। तो पटना में जीएसटी ट्रिब्यूनल जल्द ही शुरू हो करने के लिए हाल ही में अधिसूचना जारी की गई है। ये जीएसटी ट्रिब्यूनल बेंच बनने के बाद कारोबारी जो है पटना हाई कोर्ट के बदले जीएसटी ट्रिब्यूनल में जा सकेंगे। इसमें registration reject refund, e way bill, ICT संबंधित मामले और विवादित जीएसटी से संबंधित मामलों का कम समय में निपटान किया जाएगा। जीएसटी ट्रिब्यूनल में चार सदस्यों की नियुक्ति होगी, जिसमें दो न्यायिक और दो तकनीकी सदस्य होंगे। नेक्स्ट है, बिहार के चार शीर्ष कलाकारों को संगीत नाटक अकादमी अवार्ड दिया गया है। तो कला, संगीत और अभिनय के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए बिहार के चार कलाकार को इस वर्ष संगीत नाटक अकादमी अमृत पुरस्कार दिया गया है। तो उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने बिहार के सुमन कुमार, भरत सिंह भारती, गणेश प्रसाद सिन्हा, रघुवीर मलिक सहित देश भर के चौरासी कलाकारों को 16 सितंबर 2023 को नई दिल्ली में सम्मानित किया है।
सुमन कुमार जो है नाट्य अभिनय के लिए पुरस्कार प्रदान किया गया इनको। वे आकाशवाणी पटना से भी जुड़े हैं और दूरसंचार में समाचार वाचक रहे हैं। दूरसंचार नहीं, दूरदर्शन में ये समाचार वाचक रहे हैं। अब नेक्स्ट इसमें है दरभंगा जिले के रघुवीर मलिक जो है हिंदुस्तानी संगीत में ध्रुपद ध्रुपद गायकी, जबकि भोजपुर जिले के भरत सिंह भारती को लोक संगीत के लिए पुरस्कार दिया गया है। भरत सिंह भारती ने एक हज़ार से अधिक गीत गाए हैं और लिखे हैं। इन्होंने सैकड़ों भोजपुरी गीतों को संगीतबद्ध किया है। उनके गीतों के दो संग्रह नयका बिहान, सप्त सरोवर आ चुके हैं। वहीं नवादा के गणेश प्रसाद सिन्हा को प्रदर्शन कला में ये पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट है एनएमसीएच में देश की सबसे बड़ी लॉन्ड्री का शुभारंभ किया गया है। तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 15 सितंबर 2023 को नालंदा चिकित्सा महाविद्यालय अस्पताल में देश का सबसे बड़े एकीकृत लॉन्ड्री सुविधा का आरंभ किया है। एनएमसीएच में यह इकाई जो है देश के साथ साथ बिहार की भी सबसे बड़ी और पहली यूनिट है। इसकी क्षमता जो है प्रतिदिन 12 से 14 टन की है। यहाँ एनएमसीएच इंदिरा गांधी हृदय रोग संस्थान जैसे विभिन्न स्वास्थ्य संस्थानों के दैनिक उपयोग वाले कपड़ों की एक साथ धुलाई होगी। यहाँ गुणवत्तापूर्वक सफाई के लिए स्वास्थ्य विभाग के द्वारा क्विक क्लीन एजेंसी को संचालन की मंजूरी, जिम्मेदारी जो है सौंपी है, संचालन की जिम्मेदारी। बिहार के चार किसानों और दो किसान समूह को राष्ट्रपति ने सम्मान किया। तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 12 सितंबर 2023 को नई दिल्ली में चल रहे चार दिवसीय सम्मेलन में बिहार के चार किसान और दो किसान समूह को सम्मानित किया है। पुरस्कृत होने वाले किसानों में रोहतास के दो, जमुई और मुंगेर के एक एक किसान शामिल हैं। किसान समूह में लीची कृषक उत्पादक समूह और भागलपुर कतरनी चावल उत्पादक समूह हैं। तो सम्मानित व्यक्ति के बारे में देख लीजिए। जमुई के जमुई के अर्जुन मंडल को औषधीय पौधों की खेती के संरक्षण करने के लिए दिया गया है। मुंगेर के सत्यदेव सिंह को चना और तीसी के प्रभेद संरक्षण करने के लिए। रोहतास के किसान दिलीप कुमार सिंह को बैगन, टमाटर, करेला एवं धनिया के सफ़ेद प्रभेद को संरक्षित करने के लिए और रोहतास के ही अर्जुन सिंह को चावल, हल्दी एवं लौकी को संरक्षित करने के लिए दिया गया है। नेक्स्ट है, जल संचय के लिए पटना में बनेंगे 21 चेक डैम। तो पटना जिले में जल संचय के लिए 21 चेक डैम बनाए जाएंगे। ये 31 मार्च 2024 तक चालू वित्तीय वर्ष में अधिकांश चेक डैम का काम पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है।
मनरेगा से 18 और कृषि विभाग के माध्यम से तीन चेक डैम बनाने की स्वीकृति मिली है। इसमें जो चौदह चेक डैम बनाने का काम शुरू भी हो गया है। पटना जिले में पहले 80 चेक डैम बनाने की योजना थी, लेकिन भौतिक सत्यापन करने के बाद 21 को ही अनुमति मिली है। मनरेगा के तहत एक चेक डैम बनाने के लिए न्यूनतम 1500 वर्ग फीट क्षेत्र की जरूरत होती है। नेक्स्ट है, वेटलैंड की देखरेख के लिए आर्द्रता सॉरी आर्द्र भूमि मित्र केयर टेकर का होगा चयन। तो बिहार में 45 आर्द्र भूमि वेटलैंड का हेल्थ कार्ड बनाया जा रहा है और वेटलैंड की देखरेख के लिए केयर टेकर का चयन किया जाएगा, केयर टेकर का। तो राज्य के 10 जिलों में करीब दस हज़ार सात सौ अठहत्तर हेक्टेयर में फैले 45 वेटलैंड्स का हेल्थ कार्ड बनाया जा रहा है। इसका उद्देश्य क्या है? इसके विकास सहित उपयोग की कार्य योजना बनाना है। इन 10 जिलों में मुजफ्फरपुर, बेगूसराय, खगड़िया, समस्तीपुर, पूर्णिया, कटिहार, मुंगेर, लखीसराय ये सभी शामिल हैं। इनमें से समस्तीपुर जिले में सबसे अधिक 11 वेटलैंड हैं। ठीक है, वर्तमान में बेगूसराय का कांवर ताल रामसर साइट में शामिल हुआ है। रामसर साइट में कौन? कांवर ताल, ये बेगूसराय में है। रामसर साइट अंतर्राष्ट्रीय मानकों को पूरा करने वाले वेटलैंड को घोषित किया जाता है। विश्व के रामसर साइट घोषित वेटलैंड के संरक्षण और उसे बढ़ावा देने के लिए यूनेस्को सहित विश्व की अन्य संस्थाओं द्वारा सहयोग किया जाता है। ठीक है, आगे देखेंगे जीविका दीदी की रसोई योजना छः और अस्पतालों में शुरू की गई। तो उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद ने 4 सितंबर 2023 को राज्य के दो मेडिकल कॉलेज के साथ चार अनुमंडलीय अस्पतालों में मरीजों के लिए जीविका दीदी की रसोई कार्यक्रम को लॉन्च किया है और जीविका एवं राज्य स्वास्थ्य समिति के बीच हुए समझौते के तहत जननायक कर्पूरी ठाकुर चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पताल मधेपुरा में मधेपुरा एवं Bhagwan Mahavir institute of medical science Nalanda के शुभारंभ के साथ अनुमंडलीय अस्पताल, फिर राजगीर, दानापुर, धमदाहा और फारबिसगंज में इन सभी जगह जीविका दीदी की रसोई का शुभारंभ किया गया है। वर्तमान में बिहार सरकार और जीविका योजना के संकल्प के अधीन विभिन्न विभागों और समुदाय आधारित संगठनों के साथ सहयोग से कुल 106 जीविका दीदी की रसोइयों को संचालित किया जा रहा है। इस पहल के अंतर्गत 100 ग्रामीण दीदी एवं उनके परिवार के सदस्यों को रोजगार उपलब्ध होगा तथा यह उनके आर्थिक एवं सामाजिक विकास में सहायक बनेंगे। बिहार ग्रामीण जीविकोपार्जन प्रोत्साहन समिति द्वारा जीविका दीदी की रसोई के संचालन की जो शुरुआत हुई थी 2018 में हुई थी।
अब नेक्स्ट है झारखंड से संबंधित। तो हमारी गौ माता हमारा दायित्व योजना शुरू किया गया है झारखंड के द्वारा 20 सितंबर 2023 को हमारी गौ माता हमारा दायित्व, ठीक है, इसके लिए प्रस्ताव पारित किए गए हैं और झारखंड में इस योजना को शुरू जल्द ही किया जाएगा। करीब 15 साल के बाद नवगठित झारखंड गौ सेवा आयोग की बैठक में यह आयोजित किया गया था, इसमें निर्णय लिया गया था। इस योजना से आम जन को जोड़ा जाएगा। यह गौशालाओं में पोषित गोवंशीय पशुओं को गोद लेने के रूप में क्रियान्वित की जाएगी। झारखंड में पर्यटक स्थलों में खुलेंगे योगा उस केंद्र, ठीक है। झारखंड के प्रमुख टूरिस्ट स्पॉट एवं मेडिको टूरिज्म को बढ़ावा के लिए योगा आयुष केंद्र खोलने की योजना है। यहाँ पर्यटकों को एक छत के नीचे योग, आयुर्वेद एवं पंचकर्म का अनुभव मिलेगा, एक ही छत के नीचे। इसमें इसके लिए तीन प्रमुख पर्यटन स्थलों का चयन किया गया है। इनमें नेतरहाट, पतरातू और मैकलू स्कीज स्कीगंज है, मैकलू स्कीगंज है। राज्य सरकार द्वारा इन्हें योगायुष केंद्र के रूप में विकसित करने की योजना बनाई गई है। केंद्र को श्रेष्ठ प्रामाणिक आयुर्वेदिक क्लिनिक पंचकर्म केंद्र के रूप में स्थापित किया जाएगा। यहाँ पर्यटन के साथ ही तनाव मुक्ति जैसे कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। अब ये मध्य प्रदेश का है। प्रारंभिक शिक्षा के लिए संचालित छात्रावासों की रैंकिंग में सीहोर जिला प्रथम स्थान पे आया है। तो राज्य शिक्षा केंद्र स्कूल शिक्षा विभाग के द्वारा 18 सितंबर 2023 को प्रदेश में प्रारंभिक शिक्षा के लिए संचालित छात्रावासों की सत्र 2022-23 की रैंकिंग जारी की गई है, जिसमें सीहोर जिले जो है प्रथम स्थान पाया है, ठीक है। इस रैंकिंग प्रणाली को विकसित करने का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो रहवासी सुविधाओं के साथ छात्रावासों में अध्ययन अध्यापन की बेहतर व्यवस्था हेतु स्वस्थ प्रतिस्पर्धा जागृत करना है। सीहोर जिले ने प्रथम स्थान कार्य क्षमता एवं प्रदर्शन के आधार पर प्राप्त किए हैं, ठीक है। अब आगे इसमें कुछ है नहीं। इसके साथ ही प्रदेश भर के छात्रावासों की रैंकिंग जारी की गई है। इसमें अलीराजपुर जिला के ग्राम जोहट का कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय छात्रावास जो है प्रथम स्थान पे है। बीना में इक्यावन हजार करोड़ रुपए की परियोजना का शिलान्यास किया गया है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 14 सितंबर 2023 को सागर जिले में स्थित भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड की बीना रिफाइनरी परिसर में लगभग इक्यावन हजार करोड़ रुपए के पेट्रोकेमिकल परिसर की आधारशिला रखी गई है, ठीक है।
और यहाँ पे अन्य नवीन औद्योगिक परियोजनाओं का भी शिलान्यास किया गया। इनमें बीना रिफाइनरी परिसर में उनचास हजार करोड़ रुपए की लागत से पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स और प्रदेश के विभिन्न स्थानों पर 1800 करोड़ रुपए की लागत की 10 नई औद्योगिक परियोजनाएं शामिल हैं। लगभग उनचास हजार करोड़ रुपए की लागत से विकसित होने वाली यह अत्याधुनिक रिफाइनरी लगभग 1200 केटीपीए एथिलीन और प्रोपिलीन का उत्पादन करेगा। इस कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री ने 10 परियोजनाओं की भी आधारशिला रखी है, जिसमें नर्मदापुरम जिले में विद्युत और ये नवीकरणीय ऊर्जा विनिर्माण क्षेत्र, इंदौर में दो IT park और रतलाम में एक मेगा औद्योगिक पार्क और पूरे मध्य प्रदेश में छः नए औद्योगिक क्षेत्र शामिल होंगे। नेक्स्ट है, कृषक लहरी बाई को पादप जीनोम संरक्षक किसान सम्मान दिया गया है। तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 12 सितंबर 2023 को नई दिल्ली में आयोजित डिंडोरी जिले की कृषक लहरी बाई को श्री अन्न प्रजातियों के संरक्षण और संवर्धन के लिए 21-22 का पादप जीनोम संरक्षण किसान सम्मान प्रदान किया गया है। इसमें डिंडोरी जिले की बजाग तहसील निवासी लहरी बाई ने बैगा समुदाय की सहायता से कोदो, कुटकी, सावा, काग, सिकिया, मड़ुआ जैसे दुर्लभ श्री अन्न प्रजातियों का सीड बैंक विकसित किया है। मिलेट संरक्षण के लिए लहरी बाई द्वारा अद्भुत कार्य किया गया है। इनके कार्य की सराहना जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी प्रसिद्ध रेडियो प्रोग्राम मन की बात में कर चुके हैं। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना का उद्घाटन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा 17 सितंबर 2023 को भोपाल में किया गया है। ठीक है, इस योजना में वे परिवार शामिल होंगे जिनके पास पक्की छत वाले मकान नहीं हैं या दो कमरे से कम के कच्चे मकानों में रहते हैं। योजना के तहत जो परिवार विभिन्न आवासीय योजनाओं में आवास सुविधा का लाभ पाने से वंचित रह गए थे, उनके, उन्हें इसके तहत मकान मिलेगा। ठीक है, इस योजना के तहत चार लाख पचहत्तर हजार हितग्राहियों को लाभ मिलेगा। नेक्स्ट है statue of oneness. Statue of oneness Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने 18 सितंबर 2023 को ओमकारेश्वर में महान दार्शनिक आदि शंकराचार्य की 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है और इस प्रतिमा का नाम स्टैचू ऑफ वननेस रखा गया है। स्टैचू ऑफ वननेस परियोजना के निर्माण के लिए 2141 करोड़ रुपए से अधिक का बजट आवंटित किया गया है।
इसमें अद्वैत लोक नामक एक संग्रहालय की स्थापना की गई है, भी शामिल है, जो देशवासियों में एकता के संवर्धन के साथ ही अद्वैत वेदांत दर्शन के प्रचार और संरक्षण के लिए समर्पित होगा। इस दर्शन के अध्ययन और प्रचार के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय वेदांत संस्थान स्थापित किया जा रहा है। आदि शंकराचार्य का बचपन उनकी आध्यात्मिक खोज के संदर्भ में विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। अब छत्तीसगढ़ का देखेंगे तो छत्तीसगढ़ ने सेतु बंध आसन के प्रदर्शन में बनाया विश्व रिकॉर्ड। तो छत्तीसगढ़ 10 सितंबर 2023 को सेतुबंध आसन के प्रदर्शन के लिए golden book of world record में अपना नाम दर्ज किया है। ठीक है, राजधानी रायपुरा के, रायपुर के बूढ़ापारा स्थित स्वर्गीय बलबीर जुनेजा इंडोर स्टेडियम में प्रदेश भर से 2000 से अधिक योग अभ्यासियों ने तिरंगे रंग का प्रतिरूप बनाते हुए एक साथ वर्ल्ड रिकॉर्ड के लिए सेतुबंध आसन का सामूहिक प्रदर्शन किया है। ठीक है, छत्तीसगढ़ योग आयोग द्वारा लोगों को योग के महत्व के प्रति जागरूक करने और स्वस्थ जीवन शैली के लिए प्रेरित करने के उद्देश्य से इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। अब हरियाणा का देखेंगे, औद्योगिक श्रमिकों की बेटियों को पचास हजार रुपये। तो हरियाणा के मुख्यमंत्री खट्टर ने उच्च शिक्षा हासिल कर रही औद्योगिक श्रमिकों की बेटियों को इलेक्ट्रिक दो पहिया वाहन खरीदने के लिए पचास हजार रुपये के अनुदान की घोषणा किया है। इस पहल का उद्देश्य क्या है? औद्योगिक श्रमिकों की बेटियों के बीच गतिशीलता और स्वतंत्रता को बढ़ावा देना है। औद्योगिक श्रमिकों के बच्चों के लिए छात्रवृत्ति राशि में वृद्धि की गई है और यह दस हजार रुपये से इक्कीस हजार रुपये तक है। अब गुजरात के बारे में देखेंगे, गुजरात विधानसभा के डिजिटल हाउस का उद्घाटन किया गया है। तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 13 सितंबर 2023 को कागज रहित कामकाज को बढ़ावा देने के लिए गुजरात विधानसभा के राष्ट्रीय ई विज्ञान एप्लीकेशन परियोजना का उद्घाटन किया है। राष्ट्रीय ई विज्ञान एप्लीकेशन परियोजना का जो मुख्य उद्देश्य है, ये पूरे भारत के सभी विधान मंडलों को डिजिटल सदनों में परिवर्तित करना है। वन नेशन वन एप्लीकेशन लागू करने वाला गुजरात जो है पहला राज्य बन जाएगा। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में नेवा के कार्यान्वयन के लिए संसदीय कार्य मंत्रालय नोडल मंत्रालय है। ठीक है, संसदीय नेवा मतलब आप लोग देख लीजिए, नेशनल ई विधान एप्लीकेशन को ही नेवा कहते हैं।
वन नेशन वन एप्लीकेशन से सदन के कामकाज में गति और पारदर्शिता लाएगी। नेवा ऐप के माध्यम से विधायक अपने क्षेत्र में रहकर भी सरकार व विधानसभा से जुड़ सकेंगे। गुजरात विधानसभा के डिजिटल हो जाने से विधानसभा में प्रयोग होने वाले 25 टन कागज की बचत होगी। ठीक है, अब राजस्थान में आ जाइए। विश्व के पहले हेरिटेज रिवर फ्रंट का लोकार्पण किया गया है। तो राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने 12 सितंबर 2023 को प्रदेश के कोटा शहर में विश्व के पहले हेरिटेज चंबल रिवर फ्रंट का लोकार्पण किया गया है। चंबल रिवर फ्रंट जो है भारत में विकसित प्रथम हेरिटेज रिवर फ्रंट है। इससे कोटा में देशी विदेशी पर्यटकों का आवागमन बढ़ेगा। कोटा शहर में कोटा बैराज से नयापुरा पुलिया तक 2.75 किलोमीटर की लंबाई में चंबल नदी के दोनों तट पर 1400 करोड़ रुपए की लागत से चंबल रिवर फ्रंट विकसित किया गया है। इसके बनने से चंबल नदी के किनारे सब बसी सभी बस्तियां बाढ़ से मुक्त हो चुकी हैं। नेक्स्ट है इंदिरा रसोई योजना ग्रामीण का शुभारंभ किया गया है। तो राजस्थान के मुख्यमंत्री के द्वारा 10 सितंबर 2023 को टोंक जिले से इंदिरा रसोई योजना के तहत ग्रामीण के तहत पूरे देश में पूरे प्रदेश में राजस्थान में 400 ग्रामीण इंदिरा रसोइयों का शुभारंभ किया गया है। शहरों में सार्वजनिक, धार्मिक, व्यावसायिक स्थलों एवं कच्ची बस्तियों के आसपास इंदिरा रसोई खुलने से मजदूरों, विद्यार्थियों, कामकाजी लोगों को आठ रुपये में पौष्टिक भोजन मिल रहा है। राज्य सरकार ने कोई भूखा न सोए की संकल्पना को साकार करने के लिए इंदिरा रसोईया का विस्तार ग्रामीण क्षेत्रों में किया है। इस योजना में क्या है, वर्ष भर में एक हज़ार रसोई से ग्रामीण क्षेत्र में ज़रूरतमंद को करीब सात करोड़ तीस लाख भोजन थालियाँ परोसने का लक्ष्य रखा गया है। अब उड़ीसा आ जाइए। उड़ीसा सरकार की कुपोषण दूर करने की पहल। उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक 14 सितंबर 2023 को मुख्यमंत्री संपूर्ण पुष्टि योजना तथा पद पुष्टि योजना को प्रारंभ किया है। इस योजनाओं के द्वारा गर्भवती महिलाओं तथा नई माताओं, किशोर लड़कियों और बच्चों के पोषण संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति की जाएगी। मुख्यमंत्री संपूर्ण पुष्टि योजना जो है, इस योजना के तहत 15 से 19 वर्ष की उम्र की सभी किशोरियों को पूरक पोषण आहार उपलब्ध किया जाएगा। इस योजना के तहत गर्भवती महिलाओं को अतिरिक्त ड्राई फ्रूट उपलब्ध कराने का प्रावधान किया गया है। यह कार्यक्रम जो है राज्य के नागरिकों की पोषण के स्तर को बढ़ाने में सहायक माना जा रहा है। पद पुष्टि योजना क्या है? यह ग्रामीण और आदिवासी क्षेत्रों में रहने वाले युवाओं को उनके परिक्षेत्रों और गांवों में पका हुआ भोजन पहुंचाने पर केंद्रित है। यह पहल जो है बच्चों, विशेषकर दूर दराज के क्षेत्रों के बच्चों को ताज़ा तैयार भोजन उपलब्ध कराने में सहायक है। अब पूर्वोत्तर राज्य आ जाइए। पूर्वोत्तर क्षेत्र के लिए कोहिमा और नामची को जोनल स्मार्ट सिटी पुरस्कार, तो नागालैंड की राजधानी कोहिमा और सिक्किम के नामची को वर्ष 2022 के लिए भारत स्मार्ट सिटी पुरस्कार प्रतियोगिता के तहत पूर्वोत्तर क्षेत्र के लिए जोनल स्मार्ट सिटी पुरस्कार दिया गया है। और कोहिमा और नामची जो है शहर भारत के छियासठ स्मार्ट शहरों की सूची में शामिल है। इंडिया स्मार्ट सिटीज अवार्ड प्रतियोगिता का आयोजन जो है केंद्रीय आवासन शहरी मंत्रालय के स्मार्ट सिटी मिशन के तहत किया जाता है। मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना, तो अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने राष्ट्रीय मजदूर दिवस समारोह के हिस्से के रूप में मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना शुरू करने की घोषणा करी है। और इसमें क्या है, इसका उद्देश्य है राज्य की श्रम शक्ति के कल्याण को बढ़ावा दिया जाएगा और पंजीकृत श्रमिकों के लिए विभिन्न प्रोत्साहन और लाभ प्रदान करना है। ठीक है, ये योजना जो है अरुणाचल प्रदेश सरकार द्वारा राज्य की श्रम शक्ति के कल्याण को बढ़ाने के लिए शुरू किया गया एक कल्याणकारी योजना है। इसके तहत मातृत्व लाभ, प्राकृतिक मृत्यु मुआवजा, आकस्मिक आकस्मिक मृत्यु मुआवजा, अंत्येष्टि सहायता, चिकित्सा सहायता जैसे लाभों में उल्लेखनीय वृद्धि की गई है। यह योजना राज्य और राष्ट्रीय स्तर के टूर्नामेंटों में उपलब्धियों के लिए नगद प्रोत्साहन की पेशकश करके श्रमिकों के बच्चों के बीच खेल भागीदारी को प्रोत्साहित करती है। अब दक्षिण भारत में देखते हैं तो तेलंगाना में भारत की पहली गोरिल्ला ग्लास मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी शुरू की गई है। तो कॉर्निंग इंक तेलंगाना में अपनी गोरिल्ला ग्लास विनिर्माण सुविधा स्थापित करेगा, जो देश में अपनी तरह का पहला निवेश है। तो ये प्रस्तावित जो विनिर्माण सुविधा स्मार्टफोन उद्योग के लिए कवर ग्लास का निर्माण करेगा। अब यह परियोजना जो है 934 करोड़ रुपए के प्रस्तावित निवेश के साथ वास्तविकता बनने के लिए तैयार है। इससे 800 से अधिक व्यक्तियों के लिए रोजगार के अवसर उत्पन्न होंगे, जिससे स्थानीय अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण योगदान मिलेगा। यह विनिर्माण जो है सुविधा तेलंगाना और व्यापक राष्ट्र में स्मार्टफोन विनिर्माण पारिस्थितिकी तंत्र को आगे बढ़ाने में एक महत्वपूर्ण शक्ति होने की क्षमता रखती है।
बेंगलुरु में मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क विकसित किया गया है। तो भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने 18 सितंबर 2023 को बेंगलुरु में मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क विकसित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया गया है। ठीक है, design build finance operator transfer model के तहत 1770 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से इस पार्क का विकसित किया जाने का प्रस्ताव किया गया है। सार्वजनिक क्षेत्र के Bengaluru M M L P private limited और रियायत ग्राही एस पी वी मेसर्स के पाथ के बीच समझौते पर हस्ताक्षर किया गया है। मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क को कर्नाटक के बेंगलुरु के मुदेलिंगहली मुदेलिंगनहली ग्रामीण जिले में 400 करोड़ 400 एकड़, ठीक है, 400 एकड़ क्षेत्र में विकसित किया जा रहा है। परियोजना जो है पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान के तहत देश में लागू की गई पहली और सबसे बड़ी एम एम एल पी बनने की ओर अग्रसर है। तो ये इसका विकास जो है भारतीय रसद क्षेत्र में माल ढुलाई की समग्र लागत और समय को कम करने, कुशल भंडारण प्रदान करने और माल की ट्रैकिंग में सुधार करने की दिशा में भारत सरकार की एक महत्वपूर्ण पहल है। तो देखिए इस तरह आपका राज्य आधारित करंट अफेयर भी कंप्लीट हो गया। तो देखेंगे राष्ट्रीय करंट अफेयर। तो इसमें सबसे पहला टॉपिक है एक राष्ट्र एक चुनाव समिति। तो केंद्र सरकार के द्वारा 2 सितंबर 2023 को एक राष्ट्र एक चुनाव पर विचार करने के लिए पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में आठ सदस्यीय समिति के गठन की घोषणा की गई है। ये समिति क्या करेगा? तो लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के एक साथ चुनाव कराने जाए के मुद्दे पर जो है ये विचार विमर्श करेगा। समिति और क्या करेगा? भारत के संविधान के तहत मौजूदा ढांचा और अन्य वैधानिक प्रावधानों को देख ध्यान में रखते हुए अपनी सिफारिश देगी। और इसमें ये भी जांच करेगी ये समिति कि क्या इसके लिए संविधान में संशोधन हेतु राज्यों द्वारा अनुसमर्थन की आवश्यकता है कि नहीं। ठीक है, भारत में एक राष्ट्र एक चुनाव की अवधारणा का उद्देश्य लोकसभा और सभी राज्य विधानसभाओं के चुनाव को एक साथ कराना है। गठन के पश्चात एक राष्ट्र एक चुनाव समिति की जो पहली बैठक है ये 23 सितंबर 2023 को नई दिल्ली में हो संपन्न हुई है। पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता वाले पैनल ने सुझाव देने के लिए विधि आयोग और राजनीतिक दलों को आमंत्रित करने का इसमें निर्णय लिया है।
और वर्ष 2018 में न्यायमूर्ति बी एस चौहान की अध्यक्षता वाले इक्कीसवें विधि आयोग ने भी एक मसौदा रिपोर्ट में एक राष्ट्र एक चुनाव की सिफारिश किया था, ठीक है, विधि आयोग ने। अब आगे देखेंगे, आगे है स्किल इंडिया डिजिटल प्लेटफॉर्म का शुभारंभ किया गया है। ये केंद्रीय शिक्षा एवं कौशल विकास मंत्री धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा 13 सितंबर 2023 को digital platform skill India digital का प्रारंभ किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? तो भारत के कौशल, शिक्षा, रोजगार और उद्यमिता परिदृश्य को रूपांतरित करना है और यह शिक्षार्थियों को प्रासंगिक कौशल हासिल करने, उद्योग के रुझानों के प्रति अपडेट रहने और भारत के कार्यबल विकास में प्रभावी ढंग से योगदान करने में सक्षम बनाएगा। और भी देख लीजिए, स्किल इंडिया डिजिटल जो है भारत में कौशल विकास के लिए डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर है, ठीक है, ये डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर है। यह एक आधुनिक मंच है जो सभी कौशल पहलों को एक साथ लाता है। अब आगे देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय अधिवक्ता सम्मेलन। अंतर्राष्ट्रीय अधिवक्ता सम्मेलन 2023 तो भारतीय अधिवक्ता परिषद के द्वारा 23-24 सितंबर 2023 को नई दिल्ली में न्याय वितरण प्रणाली में उभरती चुनौतियां नामक विषय पर अंतर्राष्ट्रीय अधिवक्ता सम्मेलन 2023 का आयोजन किया गया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस कार्यक्रम का उद्घाटन किया। इस सम्मेलन का उद्देश्य क्या था? विभिन्न कानूनी विषयों पर सार्थक संवाद और चर्चा के लिए एक मंच प्रदान करना था। सम्मेलन में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व के मुद्दों पर विचार तथा अनुभवों को आदान प्रदान किया गया। कानूनी विषयों पर अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और समझ को इस सम्मेलन में मजबूत किया गया। देश में पहली बार आयोजित इस सम्मेलन में उभरते कानूनी प्रचलन, सीमा पार मुकदमेबाजी में जो चुनौतियां आ रही हैं उसके बारे में, कानूनी प्रौद्योगिकी, पर्यावरणीय कानून आदि विषयों पर इसमें चर्चा किया गया। कार्यक्रम में प्रतिष्ठित न्यायाधीशों, कानूनी पेशेवरों और वैश्विक कानूनी पृष्ठभूमि के नेताओं ने भाग लिया था इस सम्मेलन में। नेक्स्ट देखेंगे, डीएससी द्वारा रक्षा उपकरणों के खरीद की मंजूरी की गई है। तो रक्षा अधिग्रहण परिषद ने 15 सितंबर 2023 को लगभग पैंतालीस हजार करोड़ रुपए के नौ पूंजी अधिग्रहण प्रस्तावों के लिए आवश्यकता की स्वीकृति प्रदान की गई है। ये जो खरीद है भारतीय विक्रेताओं से की जाएगी, जो आत्मनिर्भर भारत के लक्ष्य को प्राप्त करने की दिशा में भारतीय रक्षा उद्योग को पर्याप्त बढ़ावा देगी।
इसके द्वारा क्या-क्या स्वीकृति प्रदान की गई है इसको देखते हैं। तो हल्के बख्तरबंद बहुउद्देशीय वाहन एवं एकीकृत निगरानी और लक्ष्यीकरण प्रणाली की खरीद इसमें होगी। आर्टलरी गन और रडार की तेजी से तैनाती के लिए high mobility vehicle gun towing वाहनों की खरीद होगी। अगली पीढ़ी के सर्वेक्षण जहाज़ों की खरीद जो हाइड्रोग्राफिक ऑपरेशन में भारतीय नौसेनाओं के क्षमताओं को बढ़ाएगी। संचालन में सटीकता और विश्वसनीयता में सुधार के लिए डोर्नियर विमान का एवियोनिक अपग्रेडेशन भी हुआ है। एक शक्तिशाली स्वदेशी सटीक निर्देशित हथियार के रूप में कम दूरी की हवा से सतह पर मार करने वाली ध्रुव सात मिसाइल की खरीद भी होगी। और नेक्स्ट है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड से बारह S U thirty M K I विमानों की खरीद होगी। ठीक है, तो ये सारे इसमें ये जो मंजूरी दी गई है इसमें प्रावधान था। अब आगे देखेंगे हम लोग, नेक्स्ट है तो ये टॉपिक नेक्स्ट कौन सा है, कृषि क्षेत्र से संबंधित तीन पहलों का शुभारंभ किया गया है। तो भारत में कृषि क्रांति लाने के उद्देश्य से केंद्र सरकार ने हाल ही में तीन महत्वपूर्ण पहलों को शुरू करने की घोषणा करी है। ठीक है, तो कृषि ऋण और फसल बीमा पर केंद्रित इन पहलों का अनावरण वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन और केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने 19 सितंबर 2023 को किया। ये पहले जो है वित्तीय समावेशन को बढ़ाने, प्रौद्योगिकी का उपयोग करने और देश भर में किसानों की आजीविका में सुधार करने के उद्देश्य से शुरू की गई हैं। तीन पहले ये कौन-कौन है देखते हैं। तो पहला है किसान ऋण पोर्टल के आर पी। क्या है? तो यह एक डिजिटल प्लेटफॉर्म किसानों को उनके डेटा, ऋण वितरण विशेषताओं, ब्याज सहायता दावों का व्यापक दृष्टिकोण प्रदान करता है और कुशल कृषि ऋण की सुविधा भी ये प्रदान करेगा। क्या? किसान ऋण पोर्टल। यह किसानों के लिए उधार लेने की प्रक्रिया को सरल और सुव्यवस्थित करने का प्रयास करता है। डोर टू डोर केसीसी अभियान भी चलाया गया है। तो घर घर किसान क्रेडिट कार्ड केसीसी अभियान एक महत्वाकांक्षी अभियान है जो भारत के हर किसान को किसान क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ पहुंचाने हेतु उद्देशित है। इस अभियान का उद्देश्य क्या है कि प्रत्येक किसान की ऋण सुविधाओं तक निर्बाध पहुंच हो, ये इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट तीसरा पहल कौन सा है? मौसम सूचना network data system winds manual इसको कहेंगे। तो इस पहल का उद्देश्य है मौसम के पैटर्न पर हितधारकों को कार्रवाई योग्य अंतर्दृष्टि प्रदान करके किसानों को उनकी कृषि गतिविधियों के बारे में सूचित निर्णय लेने में सहायता करना है। यह डेटा संचालित दृष्टिकोण फसल प्रबंधन को बढ़ाएगा और किसानों को प्रतिकूल मौसम की स्थिति के प्रभाव को कम करने में मदद करेगा। नेक्स्ट है, राज्यसभा उपाध्यक्षों के पैनल में 50 परसेंट महिला सांसद। तो राज्यसभा के सभापति और उपाध्यक्ष जगदीप धनखड़ के द्वारा 18 सितंबर 2023 को की गई घोषणा के अनुसार राज्यसभा में उपाध्यक्षों के पैनल का पुनर्गठन किया गया, जिसमें 50 परसेंट महिला सांसद शामिल हैं। इस आठ सदस्यीय पैनल में चार महिला सदस्य होंगी, जिनमें भारतीय जनता पार्टी की सांसद कांता करदम, सुमित्रा वाल्मीकि, गीता उर्फ चंद्रप्रभा और बीजू जनता दल की ममता मोहंता शामिल है। ये चार महिला सदस्य शामिल है। इसके अलावा अखिलेश प्रसाद सिंह आम आदमी पार्टी के, अखिलेश प्रसाद सिंह ये कांग्रेस के हैं, आम आदमी पार्टी के नारायण दास गुप्ता, वाईएसआरसीपी के वी विजय साई रेड्डी और तृणमूल कांग्रेस के शांतनु सेन को समिति का सदस्य घोषित किया गया है। ठीक है, सभापति या उपसभापति की अनुपस्थिति में उपाध्यक्ष जो है सदन की अध्यक्षता करने के पात्र होते हैं। आगे देखेंगे, रक्षा मंत्रालय ने प्रलय मिसाइल खरीद के प्रस्ताव को मंजूरी दिया है। तो रक्षा मंत्रालय ने सेना की मारक क्षमता को बढ़ाने के लिए 17 सितंबर 2023 को प्रलय प्रलय बैलिस्टिक मिसाइलों की एक रेजिमेंट की खरीद को मंजूरी दिया है। तो ये क्या है, देखिए, प्रलय जो है बैलिस्टिक मिसाइल को चीन से लगी वास्तविक नियंत्रण रेखा और पाकिस्तान से लगी नियंत्रण रेखा जो एलएसी और एलओसी है, यहाँ पे इसको तैनात किया जाएगा प्रलय को। प्रलय मिसाइल को डीआरडीओ के द्वारा विकसित किया गया है, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के द्वारा इसको विकसित किया गया है। इसकी विशेषताएं देख लेते हैं। तो ये सतह से सतह पर मार करने वाली एक अर्ध बैलिस्टिक मिसाइल है। इसमें इंटरसेप्टर मिसाइलों को विफल करने के लिए डिजाइन की गई उन्नत क्षमताएं विद्यमान हैं। प्रलय जो है बैलिस्टिक मिसाइलों की जो मारक क्षमता है 150 से 500 किलोमीटर तक है। यह लगभग 350 किलोग्राम से 700 किलोग्राम तक के घातक हथियार ले जाने में सक्षम है। यह एक उच्च विस्फोटक पूर्व निर्मित fragmentation warhead, penetration cum blast और runway denial penetration सब म्यूनिशन भी ये ले जा सकती है। एक निश्चित दूरी तय करने के बाद उड़ान के बीच में अपने प्रक्षेप पथ को बदलने की क्षमता भी प्रदर्शित करती है। इसकी तुलना जो है चीन की जो चीन की डोंगफेंग ट्वेल्व और रूसी इस्कंदर मिसाइल से की जा सकती है इसकी तुलना। ठीक है, आगे देखेंगे, आगे नेक्स्ट है डीएमआरसी और बेल के मध्य समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुआ है। तो Delhi metro rail corporation DMRC और Bharat electronic limited VEL bell ने 13 सितंबर 2023 को स्वदेशी संचार आधारित ट्रेन नियंत्रण प्रणाली विकसित करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो ये साझेदारी जो है रेल परिवहन में नवाचार को बढ़ावा देगी और लागत को कम करेगी और ट्रेन नियंत्रण सिग्नलिंग जो सिस्टम है इसके क्षेत्र में भी आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देगी और साथ ही संचार आधारित ट्रेन नियंत्रण प्रणाली रेल बुनियादी ढांचे का कुशलतापूर्वक उपयोग करते हुए ट्रेन संचालन को अनुकूलित करेगी और यात्री सेवा को बढ़ाएगी। ठीक है, अब आगे देखेंगे, आगे नेक्स्ट है भारत लोकतंत्र की जननी, ये पोर्टल है। तो G twenty G twenty leadership summit से पूर्व 8 सितंबर 2023 को संस्कृति मंत्रालय ने मेगा प्रदर्शनी Bharat the mother of democracy का एक पोर्टल लॉन्च किया है संस्कृति मंत्रालय के द्वारा। ठीक है, और ये ये जो पोर्टल है ये भारत में लोकतंत्र के इतिहास पर सामग्री प्रदर्शित करता है, जिसमें सिंधु सरस्वती सभ्यता से लेकर 2019 तक 7000 वर्षों के लोकतांत्रिक लोकाचार को प्रदर्शित किया गया है। यह अंग्रेजी और हिंदी के अलावा और भी अन्य भाषाओं में है। जर्मन, फ्रेंच, स्पेनिश, अरबी, पुर्तगाली है, इतावली है, तुर्की और रूसी सहित 16 भाषाओं में ये उपलब्ध है। इसकी वेबसाइट देखें तो ये इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र द्वारा संचालित है। इसकी वेबसाइट देख लीजिए क्या है, W W dot mother of democracy G twenty dot com है। ये इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र द्वारा संचालित है। अब आगे देखेंगे, नेक्स्ट है, नेक्स्ट करेंट है बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणाली के निर्माण हेतु 3760 करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है। तो केंद्र सरकार ने 6 सितंबर 2023 को बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणाली बनाने के लिए 3760 करोड़ रुपए के व्यवहार्यता अंतर वित्त पोषण को मंजूरी दे दी है। केंद्रीय कैबिनेट मंत्री के द्वारा बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणालियों के विकास हेतु व्यवहार्यता अंतर वित्त पोषण के लिए एक योजना को मंजूरी दिया गया है। इस योजना में 2030-31 तक 4000 मेगावाट की बी ई एस एस परियोजनाओं के विकास की परिकल्पना की गई है। इसमें बजटीय सहायता के रूप में पूंजीगत लागत के 40% तक के वित्तीय सहायता दी जाएगी। यह कोष जो है 2030 से 31 तक पाँच किस्तों में जारी किया जाएगा। इसमें 4000 मेगावाट घंटे का ऊर्जा भंडार तैयार करने में मदद मिलेगी। व्यवहार्यता अंदर वित्त पोषण से पंचानवे सौ करोड़ रुपए का निवेश होने की उम्मीद है। भारत ने अगले कुछ वर्षों में अपनी आधी ऊर्जा जरूरतों को नवीकरणीय ऊर्जा और गैर जीवाश्म ऊर्जा स्रोतों के माध्यम से पूरा करने का लक्ष्य रखा है। भंडारण प्रणाली की स्थापना इस दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। तो नेक्स्ट है, हिमाचल और उत्तराखंड में औद्योगिक विकास हेतु वित्तीय मंजूरी। तो केंद्र सरकार के द्वारा 6 सितंबर 2023 को औद्योगिक विकास योजना 2017 के अंतर्गत उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के लिए एक हज़ार एक सौ चौंसठ पॉइंट पाँच तीन करोड़ रुपए की स्वीकृति दी गई है। सरकार इन दोनों राज्यों में निवेश के लिए कंपनियों को औद्योगिक विकास योजना के तहत प्रोत्साहन प्रदान करती है और इन प्रोत्साहनों में ऋण और बीमा तक पहुंच शामिल है। अभी तक हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के लिए आईडीएस 2017 का वित्तीय परिव्यय केवल एक सौ इकतीस पॉइंट नाइन जीरो करोड़ रुपए था और ये 2021-22 में जारी किया गया था। हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में औद्योगिक विकास योजना 1 अप्रैल 2017 से शुरू होकर 31 मार्च 2022 तक प्रभावी थी। अब आगे देखेंगे दिव्यांगों के सशक्तिकरण हेतु अमेजन का पाँच वर्षों, पाँच राज्यों के साथ समझौता किया गया है। ठीक है, तो अमेजन इंडिया जो है 6 सितंबर 2023 को रोजगार योग्य विकलांग व्यक्तियों के साथ जुड़ने और उन्हें मुख्य धारा में लाने, मुख्य धारा के कारोबार में उनकी भागीदारी को सक्षम करने के लिए पाँच राज्य सरकारों के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। ये कौन-कौन राज्य हैं? तो ये हरियाणा है, महाराष्ट्र है, गुजरात है, कर्नाटक है और तमिलनाडु है। इस साझेदारी के माध्यम से अमेजन अपने ऑपरेशन नेटवर्क में दिव्यांगजनों के लिए सहायता, ऑन the job प्रशिक्षण और एक समावेशी कार्य वातावरण की पेशकश करेगा। अब नेक्स्ट है टॉपिक आयुष्मान भव अभियान। तो सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज प्रदान करने तथा सभी के लिए स्वास्थ्य देखभाल सुनिश्चित करने के लिए राष्ट्रपति के द्वारा गांधीनगर से 13 सितंबर 2023 को आयुष्मान भव अभियान का शुभारंभ किया गया है। कहाँ से? ये गांधीनगर से शुरू किया गया है। इसमें क्या क्या है? तो ये स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया आयुष्मान भव अभियान जो है एक व्यापक राष्ट्रव्यापी स्वास्थ्य सेवा पहल है। इसका उद्देश्य क्या है? देश के हर गांव और शहर तक पहुंचने वाली स्वास्थ्य सेवाओं की अधिकतम कवरेज प्रदान करना है। यह अभियान जो है 17 सितंबर से 2 अक्टूबर 2023 तक सेवा पखवाड़ा के दौरान संपूर्ण देश में संचालित किया गया है और यह पहल आयुष्मान भारत कार्यक्रम की सफलता पर आधारित है और स्वास्थ्य सेवाओं में परिवर्तन का प्रतीक है। अब अभियान के उद्देश्य देख लीजिए, इसमें तीन घटक शामिल हैं। पहला है आयुष्मान आपके द्वार 3.0। तो इस पहल का उद्देश्य है पीएम जे ए वाई योजना के तहत नामांकित शेष पात्र जो लाभार्थी हैं उनको आयुष्मान कार्ड प्रदान करना और यह सुनिश्चित करना कि वो अधिकाधिक व्यक्तियों की स्वास्थ्य सेवाओं तक पहुंच हो सके। सेकेंड है इसमें एच डब्ल्यू सी और सी एच सी में आयुष्मान मेले। तो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र जो होता है और सामुदायिक स्वास्थ्य में आयोजित होने वाले इन मेलों से आभा आईडी जारी करने और आयुष्मान भारत कार्ड जारी करने में सुविधा होगी। और तीसरा क्या है, आयुष्मान सभाएं। तो प्रत्येक गांव और पंचायत में ये सभाएं आयुष्मान कार्ड वितरित करने, आभा आईडी बनाने, महत्वपूर्ण स्वास्थ्य योजनाओं और रोग की स्थितियों जैसे गैर संचारी रोग, तपेदिक, सिकल सेल रोग, साथ ही रक्तदान एवं अंगदान अभियान के बारे में जागरूक जागरूकता ये बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। नेक्स्ट टॉपिक है विश्व की पहली 100 परसेंट इथेनॉल ईंधन वाली कार लॉन्च की गई है। तो सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने 31 अगस्त 2023 को नई दिल्ली में विश्व की पहली 100 परसेंट इथेनॉल ईंधन वाली कार लॉन्च की है। ये कार जो है कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन को कम करेगा और वाहनों में ईंधन दक्षता में सुधार करने की दृष्टि से एक महत्वपूर्ण कदम है। सरकार के अनुसार पेट्रोल में 20 परसेंट इथेनॉल मिश्रण लागू होने से देश को आयात बिल के रूप में सालाना पैंतीस हजार करोड़ रुपए की बचत होगी। फ्लेक्स फ्यूल एक ऐसी तकनीक है जो इंजन को 20 परसेंट से अधिक इथेनॉल मिश्रित पेट्रोल या गैसोलीन का उपयोग करने की अनुमति देती है। तो ये था। अब नेक्स्ट है एनसीईआरटी को डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया है। तो 1 सितंबर 2023 को राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी को डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया है। शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने नई दिल्ली में एनसीईआरटी के तिरसठवें स्थापना दिवस समारोह कार्यक्रम में भाग लेने के दौरान यह घोषणा करी है। उन्होंने ये भी घोषणा किया है कि बाल भवन का जल्द ही एनसीईआरटी में विलय कर दिया जाएगा। एनसीईआरटी जो है स्कूली शिक्षा का शीर्ष संगठन है और ये शैक्षिक शोध एवं नवाचार पाठ्यक्रम सिलेबस का विकास करने और पढ़ने पढ़ाने से जुड़ी अन्य सामग्रियों को तैयार करता है। यह भारत सरकार का एक स्वायत्त संगठन है और इसकी स्थापना जो है 27 जुलाई 1961 को हुई थी और औपचारिक संचालन जो है 1 सितंबर 1961 को शुरू हुआ था। नेक्स्ट टॉपिक है ट्रांसजेंडरों के लिए भारत का पहला समर्पित ओपीडी हो।
तो नई दिल्ली में स्थित डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अस्पताल में ट्रांसजेंडरों के लिए भारत की पहली समर्पित ओपीडी का उद्घाटन किया गया है। इसमें क्या है? तो अस्पताल में हार्मोन विश्लेषण और मुफ्त हार्मोनल उपचार के साथ साथ एक एंडोक्रिनोलॉजी सुविधा, नैदानिक मनोवैज्ञानिक मूल्यांकन के साथ एक मनोरोग सुविधा और प्लास्टिक सर्जरी प्रदान इसमें किया जाएगा। यह भारत में ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए सुलभ और समावेशी स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है आईएनएस महेंद्रगिरी का जलावतरण हुआ है। तो 1 सितंबर 2023 को उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ की पत्नी सुदेश धनखड़ ने मुंबई के मझगांव डॉक शिप बिल्डर लिमिटेड में भारतीय नौसेना के युद्धपोत आईएनएस महेंद्रगिरी का जलावतरण किया है। तो आईएनएस महेंद्रगिरी जो है ये प्रोजेक्ट 17 अल्फा के तहत निर्मित युद्धपोत का सातवां और आखिरी स्टील फ्रिगेट है। और ये जो पोत है महेंद्रगिरी बेहतर स्टेल्थ फीचर, एडवांस हथियार प्रणाली और सेंसर से लैस है। इसकी लंबाई एक सौ उनचास मीटर है, चौड़ाई 17.8 मीटर है और इसकी स्पीड 28 नॉट्स है। युद्धपोत का नाम उड़ीसा में स्थित पूर्वी घाट की एक पर्वत श्रृंखला के नाम पर ये रखा गया है। इसके पहले के छह जहाज़ों में देखिए आईएनएस नीलगिरी था, आईएनएस हिमगिरी था, INS Taragiri, INS Udaygiri, INS Dunagiri और आईएनएस विंध्यगिरी के नाम पे भी पर्वत श्रृंखलाओं के नाम पर ये रखे गए थे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 17 अगस्त 2023 को कोलकाता में छठे फ्रिगेट आईएनएस विंध्यगिरी का जलावतरण किया था। भारतीय नौसेना ने 2019 में सात जंगी जहाज बनाने के लिए प्रोजेक्ट 17 अल्फा ब्रिगेड लॉन्च किया था। मझगांव डॉक शिपयार्ड लिमिट जो शिप बिल्डर्स है और garden reach ship builder and engineering ने इसका निर्माण किया है मझगांव के तहत। अब नेक्स्ट है सफदरजंग हवाई अड्डे पर उड़ान भवन का उद्घाटन किया जाएगा। तो केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ने 18 सितंबर 2023 को दिल्ली के सफदरजंग हवाई अड्डे पर एक एकीकृत कार्यालय परिसर उड़ान भवन का उद्घाटन किया है। उड़ान भवन का उद्घाटन सभी विमानन नियामक प्राधिकरणों के लिए के मध्य बेहतर समन्वय को बढ़ावा देने के लिए किया गया है। इस अवसर पर क्या है, एक पायलट ई वॉलेट सुविधा का आरंभ किया गया है, जो भारत कोष पोर्टल में नियामक अनुमोदन से संबंधित प्रसंस्करण शुल्क के लिए एक सुविधाजनक भुगतान समाधान की पेशकश करता है। उड़ान भवन एक गृह फाइव रेटेड इमारत है जो स्थिरता और पर्यावरण अनुकूल सुविधाओं को प्राथमिकता देता है। Green rating for integrated habitat assessment Bharat की राष्ट्रीय हरित भवन रेटिंग प्रणाली है और यह नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के साथ the energy and resources institute TERI के आपसी सहयोग से विकसित की गई है। अब नेक्स्ट है सागर परिक्रमा चरण एट है। केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन एवं डेयरी मंत्री ने 31 अगस्त 2023 को कन्याकुमारी जिले के थेंगापट्टनम समुद्र तट पर सागर परिक्रमा के आठवें चरण का शुभारंभ किया है। और सागर परिक्रमा का जो यह चरण है, कन्याकुमारी, तिरुनेलवेली, थुत्तुकुट्टू और रामनाथपुरम सहित तमिलनाडु के चार तटीय जिलों को ये कवर करेगा। ठीक है, सागर परिक्रमा का तमिलनाडु चरण थर्टी वन दो सितंबर 2023 तक रामनाथपुरम जिले के थोंडी में संचालित किया गया। इस दौरान थोंडी के वलमाऊ में एक एकीकृत समुद्री शैवाल पार्क की आधारशिला रखी गई। कहाँ? वलमाउर में। 5 मार्च 2022 को सागर परिक्रमा के प्रथम चरण की शुरुआत मांडवी गुजरात से की गई थी। सागर परिक्रमा यात्रा एक आउटरीच कार्यक्रम है जिसका उद्देश्य क्या है? तटीय क्षेत्र में मछुआरा समुदाय तक पहुंचना है। इसका उद्देश्य है प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, मत्स्य पालन तथा aquaculture infrastructure development fund, Kisan credit card और राज्य योजनाओं जैसी विभिन्न मत्स्य पालन योजनाओं एवं कार्यक्रमों के माध्यम से मछुआरों एवं अन्य हितधारकों की आर्थिक संभावनाओं को बढ़ाते हुए उनके समक्ष आने वाली चुनौतियों का समाधान करना है। नेक्स्ट देखेंगे एक सौ छवां संविधान संशोधन अधिनियम 2023। तो भारत के राष्ट्रपति ने 28 सितंबर 2023 को एक सौ छवें संविधान संशोधन अधिनियम को मंजूरी दे दी है, जो लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए एक बटा तीन आरक्षण का प्रावधान करता है। संसद में इसे एक सौ अट्ठासीवां, ठीक है, एक सौ अट्ठासीवां संविधान संशोधन विधेयक के रूप में पेश किया गया है और इसे क्या नाम दिया गया है? नारी शक्ति वंदन अधिनियम नाम इसका है। एक सौ अट्ठाईसवां संविधान संशोधन विधेयक के रूप में यह 20 सितंबर 2023 को लोकसभा में और 21 सितंबर 2023 को राज्यसभा में पारित किया गया था। तो ये बिल्कुल डेट बिल्कुल याद रखिएगा क्योंकि ये सीधा सीधा पूछ सकता है।
एग्जाम में। तो वर्तमान में देखिए लोकसभा में देखा जाए तो बयासी महिला सांसद जो 15.2 परसेंट है और राज्यसभा में 31 महिलाएं 13 परसेंट हैं। तो राज्यसभा में 13 परसेंट महिलाएँ हैं और लोकसभा में 15.2 परसेंट महिलाएँ हैं अभी के समय। अब इस विधेयक की मुख्य विशेषता देख लीजिए। यह लोकसभा, राज्य विधानसभाओं एवं राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की विधानसभा में महिलाओं के लिए यथासंभव एक तिहाई सीट आरक्षित करता है। अधिनियम जो है अनुच्छेद, अधिनियम अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए ए में संशोधन करता है और इसमें तीन नए अनुच्छेद अर्थात 330 ए, 332 ए और 334 ए को सम्मिलित करता है। इस अधिनियम के तहत आरक्षण अधिनियम के लागू होने के पश्चात होने वाली जनगणना के प्रकाशन के बाद ही प्रभावी होगा। ठीक है, तो ये जनगणना के आधार पर महिलाओं के लिए सीटें आरक्षित करने के लिए परिसीमन किया जाएगा, ये प्रावधान था। अब देखेंगे नेक्स्ट है, राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग को वैश्विक मान्यता दी गई है। तो भारत के राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग को 10 वर्षों के लिए उल्लेखनीय कार्यकाल के लिए प्रतिष्ठित World Federation for Medical Education द्वारा हाल ही में मान्यता दी गई है। इस मान्यता के रूप में भारत में सभी 706 मौजूदा मेडिकल कॉलेज को डब्ल्यू एफ एम ई से मान्यता प्राप्त होगी। आगामी 10 वर्षों में स्थापित होने वाले नए मेडिकल कॉलेज को भी स्वतः ये मान्यता प्राप्त हो जाएगी। इससे क्या होगा, इससे मेडिकल कॉलेज और पेशेवरों को अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त होगी और उनकी प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। भारतीय मेडिकल स्नातक अब अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जैसे देशों में स्नातकों और मेडिकल प्रैक्टिस कर सकते हैं। World Federation for Medical Education चिकित्सा शिक्षा की गुणवत्ता को बढ़ावा देने के लिए एक समर्पित वैश्विक संगठन है। ये राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग भारत का प्रमुख नियामक निकाय है जो चिकित्सा शिक्षा और मेडिकल प्रैक्टिस का निरीक्षण करता है। ठीक है, अब आगे नेक्स्ट देखेंगे, विशाखापट्टनम बंदरगाह के अंतर्राष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल का उद्घाटन किया गया है। तो विशाखापट्टनम बंदरगाह पर अंतर्राष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल का उद्घाटन जो है 4 सितंबर 2023 को पत्तन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री के द्वारा किया गया है। ये क्या है? तो एक दूरदर्शी परियोजना है। ये पत्तन पोत परिवहन और जल मंत्रालय के प्रस्ताव में शुरू की गई थी।
विशाखापट्टनम पोर्ट ट्रस्ट के द्वारा प्रदान की गई कुल अनुमोदित परियोजना की जो लागत है ये सतहत्तर करोड़ रुपए थी। क्रूज टर्मिनल बिल्डिंग जो है चार हज़ार पाँच सौ अस्सी पॉइंट चार छः वर्ग मीटर के क्षेत्र में फैली हुई है, जिसमें भूतल और पहली मंजिल दोनों शामिल है। ठीक है, तो ये इस योजना के बारे में था। अब देखेंगे नेक्स्ट है, ट्रांसजेंडर व्यक्तियों का कल्याण सुनिश्चित करने के लिए एडवाइजरी जारी किया गया है। तो ये राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने 26 सितंबर 2023 को ट्रांसजेंडर व्यक्तियों का कल्याण सुनिश्चित करने के लिए केंद्र एवं राज्य सरकारों को एडवाइजरी जारी की है। आयोग द्वारा यह सिफारिश की गई है कि ट्रांसजेंडर व्यक्तियों को पैतृक कृषि भूमि का उत्तराधिकार प्राप्त करने की अनुमति दी जाए और साथ ही उन्हें एक बहुउद्देशीय पहचान पत्र भी प्रदान किया जाए। आयोग ने एलजीबीटीआई मुद्दों पर विभिन्न हितधारकों और आयोग के कोर समूह के सदस्यों के साथ व्यापक चर्चा के बाद यह परामर्शिका तैयार की है। ठीक है, ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के अधिकारों को ट्रांसजेंडर व्यक्ति अधिनियम 2019 के अधिनियम के माध्यम से मान्यता और कानूनी वैधता प्राप्त हुई है, जिसका उद्देश्य क्या है, इनके अधिकारों का संरक्षण करना और उन्हें बनाए रखना। परामर्शिका में ट्रांसजेंडर व्यक्ति को शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल, रोजगार, समावेशिता, कल्याण और शिकायत निवारण तक पहुंच सुनिश्चित करने के लिए केंद्र, राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश प्रशासनों द्वारा कार्रवाई के लिए छह प्रमुख क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित किया गया है। कला संस्कृति के बारे में देखेंगे तो नुआ नुआखाई उत्सव 2023 ये मनाया गया है। तो पारंपरिक नुआखाई उत्सव उड़ीसा में 20 सितंबर 2023 को मनाया गया और यह पारंपरिक रूप से गणेश चतुर्थी के अगले दिन मनाया जाता है। ठीक है, ये त्यौहार जो है पश्चिमी उड़ीसा और झारखंड के सिमडेगा जैसे पड़ोसी क्षेत्रों में विशेष महत्व रखता है। नुआखाई राज्य में एक वार्षिक फसल उत्सव है जो नए चावल के मौसम के आगमन का प्रतीक है। नुआ शब्द का अर्थ होता है नया और खाई शब्द का अर्थ भोजन होता है। नुआखाई का मुख्य आकर्षण क्या होता है? चावल की ये पहली फसल है जिसे कहा जाता है नबना, नबना के नाम से जाना जाता है, जिसकी इस उत्सव में केंद्रीय भूमिका होती है। नुआखाई के दौरान क्या होता है? क्षेत्र के लोग उत्कृष्ट फसल, पर्याप्त वर्षा एवं कृषि हेतु अच्छे मौसम के लिए अपने देवी देवताओं के प्रति आभार व्यक्त करते हैं। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं फनीगिरी कलाकृतियाँ। तो ये क्या है? 200 ईसा पूर्व से 400 ईस्वी तक की फनीगिरी कलाकृतियाँ जिन्हें 1942 में खोजा गया था। वर्तमान में ये New York Metropolitan Museum of Art में आयोजित एक प्रदर्शनी में प्रदर्शित की जा रही है। ठीक है, वृक्ष और सर्प भारत में प्रारंभिक बौद्ध कला नामक विषय पर आयोजित यह प्रदर्शनी जो है 21 जुलाई 2023 से शुरू हुई थी और यह 13 नवंबर 2023 तक प्रदर्शित की जाएगी। फनीगिरी का मतलब अर्थात क्या होता है? सांप के फन की पहाड़ी। तो फनीगिरी जो है तेलंगाना राज्य का एक छोटा सा गांव है। फनीगिरी बौद्ध स्थल को इस सहस्त्राब्दी में बौद्ध प्रतिमा विज्ञान में सबसे महत्वपूर्ण खोजों में से एक माना जाता है। फनीगिरी में खोजे गए थोराना जो है बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि वे सांची के दक्षिण में सबसे पहले पाए गए थोरोना में से हैं। उसी थोरोना में एक पैनल है जो महायान और हीनयान दोनों विचारधाराओं को दर्शाता है। फनीगिरी से ऐसे साक्ष्य मिले हैं जो बुद्ध के देवत्व को दर्शाते हैं। अब नेक्स्ट है मेरी माटी मेरा देश के तहत अमृत कलश यात्रा हुआ है, इसके बारे में देखते हैं। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने 1 सितंबर 2023 को नई दिल्ली में मेरी माटी मेरा देश अभियान के तहत अमृत कलश यात्रा की शुरुआत की है। इस अभियान का उद्देश्य क्या है? प्रत्येक नागरिक को श्रेष्ठ भारत के निर्माण के विचार से भावनात्मक रूप से जोड़ना है। भावनात्मक रूप से अमृत कलश यात्रा के तहत 1 से 30 सितंबर तक, 1 से 30 सितंबर तक घर, वार्ड और गांव से एक बर्तन में मिट्टी या अनाज एकत्रित किया जाएगा और इसके बाद 1 से 13 अक्टूबर 2023 तक ब्लॉक में और बाद में 22 से 27 अक्टूबर 2023 तक राज्य स्तर पर इसका पालन किया जाएगा। अंत में 28 से 30 अक्टूबर 2023 के बीच ये 7500 बर्तन जो है देश की राजधानी नई दिल्ली पहुंच जाएगी और इन अमृत कलशों की मिट्टी जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दिल्ली में बनी अमृत वाटिका में रखी जाएगी। तो ये है मेरी माटी मेरा देश। नेक्स्ट है भारत के दो स्थल यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल हुए हैं। तो पश्चिम बंगाल के शांति निकेतन और कर्नाटक के होयसल के पवित्र मंदिर समूह को यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। और ये जो शांति निकेतन है यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल होने वाली भारत की इकतालीसवीं और कर्नाटक के होयसल के पवित्र मंदिर समूह बयालीसवीं धरोहर है, इकतालीसवीं और बयालीसवीं, ठीक है। तो शांति निकेतन और होयसल के पवित्र मंदिर समूह को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल करने का निर्णय सऊदी अरब में विश्व धरोहर समिति के पैंतालीसवें सत्र के दौरान लिया गया है। भारत में यूनेस्को विश्व धरोहर स्थलों की संख्या बढ़कर कितनी हो गई है? तो अब बयालीस हो गई है। इसमें सांस्कृतिक श्रेणी में देखें तो चौंतीस है और प्राकृतिक श्रेणी में सात तथा एक जो है मिश्रित श्रेणी में शामिल है।
अब शांति निकेतन के बारे में जान लीजिए। दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे और सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान के बाद शांति निकेतन जो है पश्चिम बंगाल का तीसरा विश्व धरोहर स्थल बन गया है। शांति निकेतन की शुरुआत जो किया था रविन्द्रनाथ टैगोर के पिता देवेंद्र नाथ टैगोर ने अठारह में एक आश्रम के तौर पे किया था। टैगोर ने 1921 में यहाँ विश्व भारती की स्थापना की थी, जिसे उन्नीस सौ इक्यावन में केंद्रीय विश्वविद्यालय और राष्ट्रीय महत्व का संस्थान घोषित किया गया। होयसल के पवित्र मंदिर समूह क्या है, इनके बारे में देखते हैं। तो होयसल मंदिर जो है बारहवीं और तेरहवीं शताब्दी ईस्वी के दौरान बनाए गए थे और ये होयसल साम्राज्य की अद्वितीय वास्तुकला और कलात्मक प्रतिभा को दर्शित करता है। होयसल के पवित्र मंदिर जो है बेलूर, हेलेबिड और सोमनाथपुरा में स्थित हैं। होयसल मंदिर जो है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के संरक्षित स्मारक हैं। होयसल के पवित्र मंदिर समूह जो है अप्रैल 2014 से यूनेस्को की अस्थायी सूची में ये शामिल था। अब नेक्स्ट टॉपिक है इंडियन हेरिटेज ऐप और ई परमिशन पोर्टल लॉन्च किया गया है। तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने 4 सितंबर 2023 को समवेत ऑडिटोरियम नई दिल्ली में एडॉप्ट ए हेरिटेज कार्यक्रम का शुरुआत किया है टू पॉइंट टू पॉइंट ओ का, ठीक है। तो एडॉप्ट ए हेरिटेज 2.0 जो है कार्यक्रम 2017 में शुरू की गई पिछली योजना का नया संस्करण है और यह जो है प्राचीन स्मारक तथा पुरातत्वीय स्थल और अवशेष अधिनियम उन्नीस के अनुसार विभिन्न स्मारकों के लिए मांगी गई सुविधाओं को स्पष्ट रूप से परिभाषित करता है। यह कार्यक्रम जो है स्मारकों के संरक्षण में कॉरपोरेट हितधारकों के साथ सहयोग का मार्ग प्रशस्त करेगा। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के संरक्षण में तीन हजार छः सौ छियानवे स्मारक हैं जो पूरे देश में विस्तृत हैं। ये स्मारक जो है भारत की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को प्रदर्शित करता है और साथ ही आर्थिक विकास को बढ़ावा देने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अब देखते हैं इंडियन हेरिटेज ऐप एवं पोर्टल क्या है। तो इस अवसर पर इंडियन हेरिटेज नामक एक मोबाइल ऐप तथा ई अनुज्ञा पोर्टल भी लॉन्च किया गया है। तो इंडियन हेरिटेज ऐप जो है भारत के विरासत स्मारकों को प्रदर्शित करेगा। इस ऐप में तस्वीरों के साथ साथ स्मारकों का राज्यवार विवरण, उपलब्ध सार्वजनिक सुविधाओं की सूची, भू टैग किए गए स्थान और नागरिकों के लिए फीडबैक तंत्र की सुविधा होगी। ई अनुज्ञा पोर्टल विभिन्न अनुमतियाँ प्राप्त करने की प्रक्रिया को तेज करेगा और इसमें जो है शामिल परिचालन और लॉजिस्टिक बाधाओं का हल ये करेगा। ठीक है, तो देखिए ये आपका राष्ट्रीय करंट कंप्लीट हो गया। अब हम लोग आगे देखेंगे।
चलिए तो अब आर्थिकी से संबंधित देखेंगे करेंट। भारत के आउटवर्ड और इनवर्ड इन्वेस्टमेंट में वृद्धि हुई है। तो हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा की गई गणना के अनुसार वित्तीय वर्ष 2023 में भारतीय कंपनियों द्वारा इनवर्ड प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई में वृद्धि के साथ साथ आउटवर्ड ओडीआई में भी वृद्धि दर्ज की गई है। तो एफडीआई क्या होता है? किसी देश के एक फर्म या व्यक्ति द्वारा दूसरे देश में स्थित व्यवसायिक गतिविधियों में किया गया ये निवेश होता है, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कहते हैं। यह विभिन्न प्रकार का हो सकता है, जैसे शेयर खरीदना, सहायक कंपनी अथवा संयुक्त उद्यम स्थापित करना या ऋण प्रदान करना, प्रौद्योगिकी हस्तांतरण करना, ये भी हो सकता है। एफडीआई को आर्थिक विकास का एक प्रमुख चालक माना जाता है, क्योंकि यह मेजबान देश में पूंजी, प्रौद्योगिकी, कौशल, बाजार तक पहुंच और रोजगार के अवसर प्रदान कर सकता है। आउटवर्ड डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट एक व्यवसायिक रणनीति है जिसमें एक घरेलू फर्म अपने परिचालन का विस्तार किसी विदेशी में, विदेशी देश में करती है। नेक्स्ट है, तो ये है अफगानिस्तान की मुद्रा विश्व में सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाली मुद्रा। तो ये रिपोर्ट आई है कि अफगानी जो मुद्रा है ये सबसे अच्छा प्रदर्शन कर रही है। बस इसमें इतना ही जानना था, आप लोग देख लीजिए, इसमें कुछ है नहीं। आगे देखते हैं, वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस का चौदहवां संस्करण हुआ है। तो विश्व मसाला कांग्रेस 2023 का चौदहवां संस्करण 15-17 सितंबर 2023 को नवी मुंबई वासी में आयोजित किया गया। इसका थीम क्या था? थीम था विजन 2030 मसाले, इसका थीम था स्थिरता, उत्पादकता, नवाचार, सहयोग, उत्कृष्टता और सुरक्षा। ये तीन दिवसीय कार्यक्रम था और इसका आयोजन मसाला बोर्ड इंडिया, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा विभिन्न व्यापार निकायों और निर्यात मंचों के सहयोग से किया गया। इसका आयोजन, इस आयोजन में नीति निर्माता, नियामक अधिकारी, मसाला व्यापार संघ, सरकारी अधिकारियों के साथ जी ट्वेंटी देशों के तकनीकी विशेषज्ञ की उपस्थिति भी शामिल है। डब्ल्यू एस सी 2023 के यही मसाला जो हुआ है के हिस्से के रूप में मसालों और मूल्य वर्धित मसाला उत्पादों की विविधता के साथ मसाला उद्योग में नवीन प्रौद्योगिकी और समाधानों पर प्रकाश डालने वाली एक प्रदर्शनी भी आयोजित की गई। अब नेक्स्ट है के बी आई सी ने अपने उत्पादों को लोकप्रिय बनाने के लिए तीन समझौते पर हस्ताक्षर किया है। तो खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने 18 सितंबर 2023 को तीन अलग अलग समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। तो और यह समझौता जो है, खादी और ग्रामोद्योग ने यह समझौता Prasar Bharati, N B C C India limited और डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन के साथ किया है। इसका उद्देश्य क्या है? खादी और ग्रामोद्योग आयोग को आधुनिक बनाने और युवाओं के बीच अपने उत्पादों को लोकप्रिय बनाने के लिए एक रोड मैप तैयार करना है। प्रसार भारती के साथ हुए समझौतों में डीडी न्यूज़ और डीडी इंटरनेशनल चैनलों के एंकर खादी परिधानों में नजर आएंगे। प्रसार भारती एक सांविधिक स्वायत्त निकाय है और यह देश का सरकारी प्रसारण केंद्र है। एनबीसीसी इंडिया लिमिटेड देश भर में खादी और ग्रामोद्योग आयोग के लिए एक आधुनिक बुनियादी ढांचे का निर्माण करेगा। एनबीसीसी इंडिया लिमिटेड जो है, जिसे पहले national building construction corporation limited के नाम से जाना जाता था और ये भारत सरकार का नवरत्न उद्यम है। के वी आई सी को नवीनतम तकनीक के साथ अपडेट रहने के लिए ध्यान केंद्रित करने के लिए के वाई सी ने डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन के साथ हाथ मिलाया है। के वी आई सी ने डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन के वी आई सी को नवीनतम तकनीक के साथ अपडेट रखने पर मदद करेगा। नेक्स्ट है, सुवेन फार्मास्यूटिकल में एफडीआई की मंजूरी दे दी है। तो आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने 13 सितंबर 2023 को भारतीय कंपनी सुवेन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड में साइप्रस की बेरहायंदा लिमिटेड द्वारा नौ हज़ार पाँच सौ नवासी करोड़ रुपए तक के प्रत्यक्ष विदेशी निवेश को स्वीकृति दी है। सरकार की इस मंजूरी के तहत सुवेन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड के छिहत्तर परसेंट जो इक्विटी है शेयरों का अधिग्रहण किया जाएगा। सेबी, आरबीआई और अन्य संबंधित एजेंसियों द्वारा प्रस्ताव के मूल्यांकन के बाद इसकी मंजूरी इसे दी गई है। स्वीकृत विदेशी निवेश का लक्ष्य क्या है? संयंत्र और उपकरणों में निवेश के माध्यम से नए रोजगार का सृजन करना और भारतीय कंपनी सुवेन फार्मास्यूटिकल की क्षमता का विस्तार करना है। मौजूदा एफडीआई नीति के अनुसार क्या है? ग्रीनफील्ड फार्मास्यूटिकल परियोजनाओं में स्वचालित व्यवस्था के तहत हंड्रेड परसेंट विदेशी निवेश की अनुमति है। विगत पाँच वर्षों के दौरान फार्मास्यूटिकल क्षेत्र में कुल एफडीआई जो प्रवाह रहा है तो ये तिरालीस हज़ार सात सौ तेरह करोड़ रुपए रहा है। पहले वित्तीय वर्ष में इस क्षेत्र में एफडीआई में अट्ठावन परसेंट की वृद्धि देखी गई। नेक्स्ट है, आरबीआई द्वारा बैंकों के निवेश पोर्टफोलियो मानदंडों में संशोधन किया गया है। तो आरबीआई ने 12 सितंबर 2023 को वाणिज्यिक बैंकों के निवेश पोर्टफोलियो के वर्गीकरण, मूल्यांकन और संचालन के लिए संशोधित मानदंड जारी किया है। वैश्विक मानकों और सर्वोत्तम प्रथाओं के साथ इन मानदंडों को संरेखित करने के प्रयास के तहत आरबीआई द्वारा यह कदम उठाया गया है। भारतीय रिजर्व बैंक के भारतीय रिजर्व बैंक दिशा निर्देश 2023 के रूप में जारी ये संशोधित मानदंड जो है 1 अप्रैल 2024 से सभी वाणिज्यिक बैंकों पर लागू होंगे। इसमें क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक शामिल नहीं है। नए दिशा निर्देश में निवेश पोर्टफोलियो का सिद्धांत आधारित वर्गीकरण शामिल है। संशोधित मानदंडों के अनुसार बैंकों को अपने संपूर्ण निवेश पोर्टफोलियो को तीन वर्गी, तीन श्रेणियों में करना पड़ेगा वर्गीकृत। ये तीन श्रेणियां हैं: परिपक्वता तक धारित, बिक्री के लिए उपलब्ध, लाभ और हानि के माध्यम से उचित मूल्य, ये सभी हैं। टाटा स्टील ने यूके सरकार के साथ 500 मिलियन पाउंड का समझौता किया है। ये नेक्स्ट है। तो ब्रिटेन सरकार और टाटा स्टील 15 सितंबर 2023 को वेल्स में पोर्ट टैलबोट स्टील वर्क्स के लिए 1.25 अरब पाउंड के संयुक्त निवेश पैकेज पर सहमत हुए हैं। ब्रिटेन ने स्टील उद्योग के भविष्य को सुरक्षित करने के लिए टाटा स्टील में 500 मिलियन पाउंड के निवेश की घोषणा की है। इस परियोजना का लक्ष्य क्या है? एक दशक में प्रत्यक्ष उत्सर्जन में 50 मिलियन टन की कमी करना और ब्रिटेन के संपूर्ण कार्बन उत्सर्जन में लगभग 1.5 परसेंट की कटौती करना है। इस समझौते से 5000 नौकरियों के सृजन में मदद मिलेगी। अब नेक्स्ट है श्रम एवं रोजगार मंत्रालय का निजी नौकरी फर्मों के साथ समझौता। तो श्रम एवं रोजगार मंत्रालय ने 12 सितंबर 2023 को राष्ट्रीय कैरियर सेवा पोर्टल के साथ एकीकृत करने के लिए प्रमुख निजी नौकरी पोर्टलों, कंपनियों, नियोक्ताओं और कौशल प्रदाताओं के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। इसका उद्देश्य है एनसीएस पोर्टल पर नौकरी चाहने वाले के लिए रोजगार के अवसर और सेवाओं को बढ़ाना है। मंत्रालय के साथ साझेदारी करने वाले निजी जॉब पोर्टल एनसीएस पर अपनी रिक्तियां साझा करेंगे। इस तरह के प्रशिक्षण से कार्यबल के चयन एवं उनकी गुणवत्ता को सुधारने में मदद मिलेगी। नेक्स्ट है डेटा संचालित नवाचार हेतु नाबार्ड की यूएनडीपी के साथ साझेदारी हुई है। तो नाबार्ड ने कृषि और खाद्य प्रणालियों में डेटा संचालित नवाचार बनाने के लिए संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी इंडिया के साथ साझेदारी किया है। यह साझेदारी जो है छोटे किसानों को समर्थन देने के लिए उत्पाद विकास, प्रौद्योगिकी हस्तांतरण, नीति निर्माण के लिए ओपन सोर्स डेटा का उपयोग करेगी। यह साझेदारी डिकरा का भी लाभ उठाएगी, जो एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है तथा जलवायु लचीले कृषि पर भू स्थानिक डेटा सेट प्रदान करता है। साझेदारी का उद्देश्य है डिक्रा जैसी सहयोगी डिजिटल सार्वजनिक पहलों को प्रसारित करना है। नेक्स्ट देखेंगे टीसीएस ने लिविंग हार्ट प्रोजेक्ट में डसॉल्ट सिस्टम के साथ सहयोग किया। टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज ने बायोफिजिकल सिमुलेशन के माध्यम से कार्डियोवास्कुलर साइंस में डिजिटल परिवर्तन लाने के लिए लिविंग हार्ट प्रोजेक्ट के हिस्से के रूप में डसॉल्ट सिस्टम के साथ साझेदारी किया। ठीक है, लिविंग हार्ट प्रोजेक्ट जो है कार्डियोवैस्कुलर शोधकर्ताओं और अभ्यास करने वाले कार्डियोलॉजिस्ट के एक पारिस्थितिकी तंत्र को एकजुट करता है। टीसीएस डिजिटल मानव हृदय मॉडल विकसित करने में योगदान देने के लिए अपनी प्रौद्योगिकी विशेषज्ञता का उपयोग करेगी। डसॉल्ट सिस्टम अपने अत्याधुनिक सॉफ्टवेयरों समाधानों के लिए प्रसिद्ध है, जो ग्राहकों को आभासी अनुभवों का उपयोग करके नवीन उत्पाद और सेवाएं बनाने में सशक्त बनाता है। डसॉल्ट सिस्टम के साथ सहयोग करके टीसीएस हृदय विज्ञान के क्षेत्र में क्रांति लाने और अधिक कुशल और नैतिक चिकित्सा प्रगति का मार्ग प्रशस्त करने के लिए तैयार है। अब नेक्स्ट है एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड का नायरा एनर्जी के साथ समझौता हुआ है। तो एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की डाउन स्ट्रीम ऊर्जा कंपनी नायरा एनर्जी ने 11 सितंबर 2023 को एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। इसका उद्देश्य क्या है? हरित हाइड्रोजन और हरित ऊर्जा क्षेत्र में अवसरों की पड़ताल करना है। इस एमओयू में नायरा एनर्जी के अपने उपयोग के लिए ग्रीन हाइड्रोजन उत्पादन करने, डीकार्बोनाइजेशन में तेजी लाने और कार्बन उत्सर्जन में कमी लाने के लिए सहयोग परिकल्पना की गई है। NTPC green energy limited Bharat की अग्रणी एकीकृत विद्युत उत्पादक कंपनी एनटीपीसी लिमिटेड की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है। यह साझेदारी ग्रीन हाइड्रोजन का उत्पादन करने के लिए अत्याधुनिक तकनीकों का पता लगाएगी और उन्हें लागू करेगी। अब नेक्स्ट देखेंगे business responsibility and sustainability reporting पर कार्यशाला हुआ है। तो Indian Institute of Corporate Affair ने 12 सितंबर 2023 को मुंबई में यूनिसेफ और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के सहयोग से business responsibility and sustainability reporting पर एक कार्यशाला का आयोजन किया है। और इस कार्यशाला में कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व पर्यावरण, सामाजिक और शासन और व्यावसायिक मानवाधिकार से जुड़े पेशेवरों ने भाग लिया है। इसका उद्देश्य क्या है? बी आर एस आर की संरचना की व्यापक समझ प्रदान करना है। National guideline for responsible business conduct में कुल नौ सिद्धांत हैं और ये बी आर एस आर की बुनियाद के रूप में कार्य करते हैं। बी आर एस आर संरचना शीर्ष एक हज़ार सूचीबद्ध कंपनियों और व्यवसायों के लिए पर्यावरण, सामाजिक और शासन पहलुओं पर अपने प्रदर्शन की रिपोर्ट करने और जिम्मेदार व्यावसायिक प्रथाओं के प्रति अपनी प्रतिबद्धता प्रदर्शित करने के लिए एक अनिवार्य प्रकटीकरण तंत्र है। नेक्स्ट है आरबीआई का वित्तीय समावेश सूचकांक मार्च में 60.1 पर। तो आरबीआई ने 15 सितंबर 2023 को एक बयान में कहा कि मार्च 2023 में समाप्त वित्त वर्ष के लिए वित्तीय समावेश सूचकांक जो है 60.1 अंक रहा, जबकि मार्च ये 2022 में कितना था? 56.4 था। इस दौरान सभी उप सूचकांकों में वृद्धि दर्ज की गई है और यह जो आरबीआई का यह सूचकांक जो है वित्तीय समावेशन के विभिन्न पहलुओं से संबंधित आंकड़ों के संकलन पर आधारित है। इसमें क्या होता है, शून्य से लेकर सौ तक के मूल दायरे के आधार पर आंकड़ा तैयार करते हैं। रिजर्व बैंक ने अगस्त 2021 में सरकारी एवं विभिन्न नियामकों के साथ परामर्श के साथ एक समग्र सूचकांक की संकल्पना पेश की थी। इसमें बैंकिंग, निवेश, बीमा, डाक सेवा और पेंशन क्षेत्र से जुड़े ब्यौरे शामिल हैं। वित्तीय समावेशन सूचकांक जो है तीन व्यापक मानकों पर आधारित होता है। इसमें पहुंच का जो भारांश है पैंतीस परसेंट, उपयोग का भारांश पैंतालीस परसेंट और गुणवत्ता का भारांश बीस परसेंट है। अब नेक्स्ट देखेंगे आरबीआई द्वारा आईसीआरआर को वापस लेने का निर्णय। तो आरबीआई ने 8 सितंबर 2023 को चरणबद्ध तरीके से वृद्धिशील नगद आरक्षित अनुपात को बंद करने का निर्णय, आईसीआरआर को बंद करने का निर्णय लिया है। इसका उद्देश्य क्या है? बैंकिंग प्रणाली में 2000 रुपये के नोटों की वापसी सहित विभिन्न कारकों से उत्पन्न अधिशेष तरलता को अवशोषित करना था। केंद्रीय बैंक कई चरणों में आईसीआरआर के तहत बैंकों द्वारा रखी गई राशि जारी करेगा। आईसीआरआर रिवर्सल के पहले और दूसरे चरण में प्रत्येक बैंक की जब्त धनराशि का 25 परसेंट जारी किया जाएगा और शेष जो 50 परसेंट है ये तीसरे चरण में जारी किया जाएगा। आरबीआई ने बैंकिंग प्रणाली में अतिरिक्त तरलता को प्रबंधित करने के लिए एक अस्थायी उपाय के रूप में आई सी आर आर की शुरुआत की है। आई सी आर आर आमतौर पर एक अस्थायी उपाय माना जाता है और इसे तब शुरू किया जा सकता है जब अतिरिक्त तरलता को अस्थायी रूप से अवशोषित करने की आवश्यकता होती है। तो ये आर्थिकी से संबंधित था। अब हम लोग अंतर्राष्ट्रीय करेंट देखेंगे। तो इसमें सबसे पहला है अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन। तो नई दिल्ली में 9 और 10 सितंबर 2023 को अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया और यह जी ट्वेंटी देशों का पहला शिखर सम्मेलन था जिसकी मेजबानी भारत ने किया था। ठीक है, तो भारत में पहली बार ये हुआ था। इस सम्मेलन में 2024 के लिए जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ब्राजील को सौंपी गई है। इसके, इस सम्मेलन के मुख्य बिंदु देख लीजिए। तो इस शिखर सम्मेलन का विषय है वसुधैव कुटुंबकम, जिसका अर्थ होता है विश्व एक परिवार है। सम्मेलन के प्रथम दिन 9 सितंबर 2023 को पचपन देशों वाले अफ्रीकी संघ को जी ट्वेंटी की नौ की स्थायी सदस्यता यहाँ पे देखिए अफ्रीकी संघ को जी ट्वेंटी की अस्थायी सदस्यता प्रदान की गई है। कोमोरस संघ के राष्ट्रपति और अफ्रीकी संघ के अध्यक्ष अजाली असोमानी ने जी ट्वेंटी के अस्थायी सदस्य के तौर पर आसन ग्रहण किया था। सम्मेलन के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने सिंगापुर में Singapore, Bangladesh, Italy, America, Brazil, Argentina, Mauritius और यूएई के नेताओं के साथ 9 सितंबर 2023 को वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन का भी शुभारंभ किया है। अठारहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के मौके पर महत्वाकांक्षी भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारे की भी घोषणा की गई है। प्रस्तावित I M E C में भारत को खाड़ी क्षेत्र से जोड़ने वाला एक पूर्वी गलियारा और खाड़ी क्षेत्र को यूरोप से जोड़ने वाला एक उत्तरी गलियारा भी शामिल होगा। नई दिल्ली शिखर सम्मेलन में जी ट्वेंटी ट्रोइका बैठक का भी आयोजन किया गया। ट्रोइका में इंडोनेशिया है, भारत है और ब्राजील देश शामिल था। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता की प्रमुख प्राथमिकताओं में सतत विकास लक्ष्य और जलवायु कार्रवाई शामिल रही। जी ट्वेंटी देशों की नई दिल्ली घोषणा में धारणीय विकास, खाद्य सुरक्षा जैसे विविध वैश्विक मुद्दे पर सहमति बनी। जी ट्वेंटी देशों ने 2030 तक वैश्विक नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता को तीन गुना करने की दिशा में काम करने का संकल्प किया। जी ट्वेंटी का गठन जो हुआ है उन्नीस सौ निन्यानवे में अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय स्थिरता को बनाए रखने के लिहाज से किया गया था। अब नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र महासभा का अठहत्तरवां सत्र। तो संयुक्त राष्ट्र महासभा का अठहत्तरवां सत्र 19 से 26 सितंबर 2023 तक न्यूयॉर्क में आयोजित किया गया और संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सत्र की शुरुआत नए महासभा अध्यक्ष डेनिस फ्रांसिस ने किया था। इसके मुख्य बिंदु क्या है? तो सत्र का थीम था विश्वास का पुनर्निर्माण और वैश्विक एकजुटता को फिर से जागृत करना, सभी के लिए शांति, समृद्धि, प्रगति और स्थिरता की दिशा में 2030 एजेंडा और इसके सतत विकास लक्ष्यों पर कार्रवाई में तेजी लाना। सत्र में वैश्विक शांति प्राप्त करने के लिए जलवायु परिवर्तन, संघर्ष और गरीबी से उत्पन्न चुनौतियों के बारे में चर्चा की गई है। विशेष रूप से विकास की कमी वाले क्षेत्रों में समृद्धि सुनिश्चित करना एक प्राथमिकता है। अन्य प्राथमिकताओं में क्या है? उन्नत वित्त पोषण, प्रौद्योगिकी, ऋण स्थिरता, क्षमता निर्माण, ये सभी शामिल है। सदस्य देशों से शांति को बढ़ावा देने के साधन के रूप में कमजोर आबादी को सशक्त बनाने का आह्वान किया गया है और साझा समृद्धि के महत्व और परिवर्तनकारी परिणामों के लिए आवश्यक संसाधनों को खोलने पर जोर दिया गया है। प्रगति को गति में देने में युवा, नवाचार और प्रौद्योगिकी की भूमिका पर प्रकाश डाला गया है। सदस्य देशों से स्थिरता को प्राथमिकता देने और प्रभावी समस्या समाधान के लिए सच्चे बहुपक्षवाद में संलग्न होने का आग्रह किया गया है। 18 सितंबर 2023 को विश्व नेताओं ने 17 सतत विकास लक्ष्यों को लागू करने पर कार्रवाई में तेजी लाने के लिए एक ऐतिहासिक राजनीतिक घोषणा पत्र को अपनाया है। उल्लेखनीय है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा के हिस्से के रूप में 18-19 सितंबर 2023 के मध्य न्यूयॉर्क में एसडीजी सम्मेलन 2023 का आयोजन किया गया। एसडीजी सम्मेलन में 2030 एजेंडा और इसके सतत सत्रह सतत विकास लक्ष्यों के कार्यान्वयन की समीक्षा की गई है। नेक्स्ट है भारत संयुक्त राष्ट्र क्षमता निर्माण पहल। तो भारत और संयुक्त राष्ट्र ने 24 सितंबर 2023 को वैश्विक दक्षिण ग्लोबल साउथ के लिए संयुक्त क्षमता निर्माण पहल का शुभारंभ किया है। इस पहल का उद्देश्य क्या है? भारत के विकास के अनुभव, सर्वोत्तम प्रक्रिया और विशेषज्ञता को ग्लोबल साउथ के देशों के साथ साझा करना है। इस पहल की घोषणा 23 सितंबर 2023 को न्यूयॉर्क में India UN for the Global South Delivering for Development नामक एक कार्यक्रम में की गई थी। भारत संयुक्त राष्ट्र अभियान पहले से चल रहे भारत संयुक्त राष्ट्र विकास भागीदारी कोष से जुड़ेगा। इसके अंतर्गत पिछले छः वर्ष से इकसठ देशों में चल रही पचहत्तर विकास परियोजनाएँ हैं। इस अभियान के अंतर्गत संयुक्त राष्ट्र भारत टीम और Bill and Melinda Foundation Bharat के तकनीकी और आर्थिक सहयोग मंच के जरिए सहयोग करेंगे। यह पहल भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के निष्कर्षों को लागू करने का काम करेगी। ग्लोबल साउथ में अफ्रीका, लैटिन अमेरिका और कैरेबियन देश जो है एशिया, ओशिनिया, एशिया में ये सभी देश और ओशिनिया ये सभी जिसमें ऑस्ट्रेलिया और ये न्यूजीलैंड को छोड़ के आता है, तो ये सभी शामिल हैं। अब नेक्स्ट है ग्यारहवां आईबे इप्सा त्रिपक्षीय मंत्री स्तरीय आयोग की बैठक हुई है। तो ग्यारहवें इप्सा त्रिपक्षीय मंत्री स्तरीय आयोग की बैठक 22 सितंबर 2023 को अठहत्तरवें संयुक्त राष्ट्र महासभा सत्र जो है 2023 के मौके पर न्यूयॉर्क में आयोजित की गई। बैठक की मेजबानी ब्राजील के विदेश मंत्री ने किया था। इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य दक्षिण दक्षिण सहयोग के लिए महत्वपूर्ण मुद्दों पर समन्वय को बढ़ाना है। इप्सा में भारत, ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका का डायलॉग फोरम है, ठीक है। इसकी स्थापना 2003 में की गई थी। बैठक में भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर, ब्राजील के विदेश मंत्री माउरो विएरा और दक्षिण अफ्रीका के अंतर्राष्ट्रीय संबंध और सहयोग मंत्री ग्रेस नलेदी पंडोर ने भाग लिया था। इस बैठक में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सुधार और एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका के विकासशील देशों के अधिक प्रतिनिधित्व का आह्वान किया गया। इप्सा की पहली शिखर स्तरीय बैठक जो हुई थी 2006 में ब्राजील में हुई थी। नेक्स्ट है अमेरिका में 25वीं आईएसएस आयोजित की गई। तो भारतीय नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार ने संयुक्त राज्य अमेरिका में आयोजित 25वां अंतर्राष्ट्रीय समुद्री शक्ति संगोष्ठी में भाग लिया। इसका आयोजन 19 से 22 सितंबर 2023 तक अंतर्राष्ट्रीय समुद्री शक्ति संगोष्ठी अमेरिकी नौसेना द्वारा US Naval War College Newport Rhode Island में किया गया। ठीक है, इतना बड़ा नाम है। कार्यक्रम के दौरान संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, मिस्र, फिजी ये सभी जो देश हैं, ब्रिटेन सहित विभिन्न देशों के साथ द्विपक्षीय वार्ता भी की गई। यह कार्यक्रम हिंद प्रशांत क्षेत्र और अंतर्राष्ट्रीय नियम आधारित व्यवस्था के विजन को साकार करने की दिशा में भारतीय नौसेना की दृढ़ता का प्रदर्शन है। भारत और अमेरिका की नौसेनाओं के बीच Malabar Sea Dragon, Rim of Pacific exercise, Tiger Triumph जैसे द्विपक्षीय और बहुपक्षीय अभ्यासों में संचालनात्मक भागीदारी तलाशने पर विचार विमर्श किया गया। कार्यक्रम के दौरान प्रशिक्षित कर्मियों की भर्ती के संदर्भ में मानव संसाधन प्रबंधन की चुनौतियाँ, अग्निपथ योजना, महिलाओं को सशक्त बनाने, भारतीय नौसेना को लिंग तटस्थ बल में चलाने की दिशा में भारत की पहल के बारे में चर्चा की गई। अब नेक्स्ट है भारत सऊदी अरब ने आठ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया था, तो ये 11 सितंबर 2023 को हुआ है। आठ समझौता ज्ञापन कौन-कौन से हैं? तो भारत के नवीन एवं नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय और सऊदी अरब के ऊर्जा मंत्रालय के बीच ऊर्जा के क्षेत्र में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुआ है। डिजिटलीकरण और इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण के क्षेत्र में सऊदी अरब के संचार और IT मंत्रालय और भारत के एमआईटी के बीच सहयोग ज्ञापन पे हुआ है। भारत के केंद्रीय सतर्कता आयोग और Saudi oversight and anti corruption authority के बीच समझौता ज्ञापन हुआ है। अभिलेखीय सहयोग के क्षेत्र में भारत के राष्ट्रीय अभिलेखाकार और सऊदी अरब के किंग अब्दुल अजीज फाउंडेशन के बीच सहयोग ज्ञापन पर हुआ है। इन्वेस्ट इंडिया और सऊदी अरब के निवेश मंत्रालय के बीच द्विपक्षीय निवेश बढ़ाने के लिए सहयोग की रूपरेखा पर समझौता। सऊदी एग्जिम बैंक और एग्जिम बैंक ऑफ इंडिया के बीच समझौता। सिडबी और सऊदी अरब के बीच के एम एसएमई बैंक के बीच लघु और मध्यम उद्योग बैंक की स्थापना और तकनीक क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौता हुआ है। भारत के राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान, सऊदी अरब के खारा जल रूपांतरण निगम के बीच समुद्री जल अलवणीकरण पर समझौता हुआ है। चलिए आगे है, भारत और अमेरिका के बीच टू प्लस टू अंतर सत्रीय संवाद वाशिंगटन में आयोजित किया गया है। तो अमेरिका के वाशिंगटन में 26 सितंबर 2023 को भारत और अमेरिका के बीच टू प्लस टू अंतर सत्रीय वार्ता आयोजित किया गया है। आपसी संबंधों में बदलाव की गति का उल्लेख करते हुए दोनों देश ने मिलजुल कर और संचालन व्यवस्था में सहयोग को आगे बढ़ा मजबूत करने के अवसरों के संबंध में चर्चा किया है। दोनों देश ने हिंद प्रशांत क्षेत्र में संयुक्त समुद्री गतिविधियों के संबंध में विचार विमर्श किया है। अंतरिक्ष और साइबर क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने पर बातचीत हुई है। दोनों पक्षों ने संपूर्ण हिंद प्रशांत क्षेत्र में क्षेत्रीय सुरक्षा संबंधी गतिविधियों और सामरिक प्रति प्राथमिकताओं के संबंध में बातचीत की है। टू प्लस टू अंतर सत्रीय संवाद में भारत और अमेरिका के बीच व्यापक स्तर पर साझेदारी से जुड़ी महत्वाकांक्षी पहलों के संबंध में आगे चर्चा हुई है। इसमें प्रतिरक्षा, उभरती प्रौद्योगिकी, लोगों के बीच आपसी संपर्क, स्वच्छ ऊर्जा और आपूर्ति श्रृंखला में लचीलापन जैसे मुद्दों पे हुआ है। नेक्स्ट है डैनियल तूफान। डैनियल तूफान के कारण लीबिया तथा ग्रीस जैसे देशों में व्यापक क्षति देखी गई है। तो डैनियल क्या है? एक तीव्र भूमध्य सागरीय तूफान है और तीव्र भूमध्य सागरीय तूफान को मेडिकेन भी कहा जाता है। इस तूफान ने भूमध्य सागर में जाने से पहले ग्रीस में विनाशकारी बाढ़ ला दी थी, जो एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात में बदल गया। डैनियल तूफान के कारण लीबिया में पाँच हजार से अधिक लोगों के मारे जाने और दस हज़ार से ज़्यादा लोगों के लापता की आशंका है। समुद्री तूफान डैनियल की वजह से सबसे ज़्यादा खराब स्थिति लीबिया के समुद्री तट के किनारे स्थित शहर डेरना की है। डेरना में दो डैम थे, तूफान और बाढ़ से टूट गए। लीबिया के प्रधानमंत्री ने तीन दिन के शोक की घोषणा की और देश भर में झंडों को आधा झुकाने का आदेश दिया। अब नेक्स्ट है, भारत और बांग्लादेश ने तीन समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किया है। तो ये 9 सितंबर 2023 को तीन समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुआ है। डिजिटल भुगतान तंत्र में सहयोग पर भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम और बांग्लादेश बैंक के बीच पहला समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुआ है। दूसरा समझौता 2023 से 25 के लिए सांस्कृतिक आदान प्रदान कार्यक्रम के नवीनीकरण पर केंद्रित है। तीसरा समझौता जो है ज्ञापन पर भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद और बांग्लादेश कृषि अनुसंधान परिषद के बीच हस्ताक्षर हुआ है। नेक्स्ट है, मैक्सिको में गर्भपात अपराध की श्रेणी से बाहर। तो इसमें क्या है, मैक्सिको के सर्वोच्च न्यायालय ने 6 सितंबर 2023 को देश में गर्भपात को विधि संगत ठहराया है। तो न्यायालय ने कहा कि गर्भपात के लिए दंडित करने वाली व्यवस्था असंवैधानिक है, क्योंकि यह महिलाओं के मानवाधिकार का हनन है। 2021 में गर्भपात को अपराध की श्रेणी से निकाल दिया गया था, लेकिन तब वह सिर्फ दो राज्यों पर लागू था। मैक्सिको में गर्भपात कराने वाली महिलाओं पर तीन वर्ष तक की जेल और जुर्माना लगाया जाता था। मैक्सिको के 12 राज्यों ने पहले ही गर्भपात को अपराध की श्रेणी से बाहर कर दिया था। नेक्स्ट है, सातो किलमन वानुअतु के प्रधानमंत्री निर्वाचित हुए हैं। तो प्रशांत द्वीपीय राष्ट्र जो वानुअतु जो राष्ट्र है, इसकी संसद ने 5 सितंबर 2023 को सातो किलमन को देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में इनको चुना गया है। ठीक है, यह निर्णय एक अदालत द्वारा किलमन के पूर्ववर्ती के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव को बरकरार रखने के बाद आया। ये पीपुल्स प्रोग्रेसिव पार्टी के नेता थे और यही इसमें इम्पोर्टेंट था, बस ये देख लीजिए। वानुअतु जो तिरासी द्वीपों का एक द्वीप समूह है, इसमें जिनमें से सोलह द्वीप पर बसावट है। नेपाल के ललितपुर में काठमांडू कलिंग साहित्य महोत्सव बन हुआ। तो नेपाल के ललितपुर में एक से तीन सितंबर 2023 को तीन दिवसीय काठमांडू कलिंग साहित्य महोत्सव का आयोजन किया गया। यशस्वी अकादमी नेपाल और भारत के कलिंग साहित्य महोत्सव के एल एफ द्वारा संयुक्त रूप से इस महोत्सव को आयोजित किया गया। नेपाल, भारत, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका के साहित्यकार इसमें भाग लिए। इस आयोजन ने दक्षिण एशिया में साहित्यिक और सांस्कृतिक गतिविधियों को बढ़ावा देते हुए संस्कृति के आदान प्रदान में अपनी भूमिका निभाई।
इसमें देखिए प्रोफेसर अवधेश प्रधान, अभिनेत्री और लेखिका दिव्या दत्ता, प्रोफेसर माधव प्रसाद पोखरेल और अभिनेत्री महीस मनीषा कोइराला को इस यशस्वी साहित्य सम्मान से सम्मानित किया गया है इनको। ठीक है, तो ये नाम याद रखिएगा। तो ये आपका अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर कंप्लीट हो गया।